हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप लोग? I hope मस्त हैं, शानदार हैं और जबरदस्त हैं। सो, आपका welcome है आपके अपने चैनल Commerce Wallah में। और Commerce Wallah में हम आज आपको विश्वास दिलाते हैं कि आपका Applied Maths का जो अपना linear programming का चैप्टर है उसको मस्त तरीके से रेडी कर लेंगे। इसमें जितने भी डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं उन सबको प्रैक्टिस कर डालेंगे और जहां पे बच्चा गलती करता है उसको समझा देंगे कि कैसे उसको अवॉइड करना है। ये एक ऐसा चैप्टर है जो कि बहुत इजी है और आप इजीली इसमें पूरे में से पूरे स्कोर कर सकते हो। जस्ट आपको बेसिक्स पे ध्यान देना है और सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करना है, बस। बहुत सिंपल इजी चैप्टर है। क्या होता है linear programming में और क्या पढ़ना है, आइए पहले समझते हैं। पहले देखेंगे कि linear programming का मतलब क्या है, फिर हम बात करेंगे कुछ ऐसी डेफिनेशंस की जो linear programming में यूज होते हैं वर्ड्स, ठीक है। जैसे कि आपका आएगा डिसीजन वेरिएबल क्या होता है, आपका वर्ड एक आएगा कॉन्स्ट्रेंट्स क्या होते हैं, आपका वर्ड आएगा feasible and non feasible region क्या होता है, ये सुना हुआ वर्ड है लीनियर इनइक्वालिटी में, यहां भी दोबारा से वर्ड होता है। फिर उसके बाद आपका आएगा ऑप्टिमल सॉल्यूशन क्या होता है, इस पे बात करने वाले हैं। यस, then हम जब linear programming, जिसको शॉर्ट में एलपीपी भी बोला जाता है, उसको ग्राफिकली किस प्रकार से रिप्रेजेंट किया जाता है उस पे बात करेंगे। ग्राफिकली कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है उस पे बात करेंगे। Then graphically represent करने के साथ साथ में उसका सॉल्यूशन, ऑप्टिमल सॉल्यूशन जो बोला है वो हम कैसे निकालते हैं वो हम देखने वाले हैं। दो मेथड, एक को बोलते हैं कॉर्नर पॉइंट मेथड और दूसरे को बोलते हैं ISO profit and ISO cost method. In method से हम सीखेंगे कि किस प्रकार से ग्राफिकली आप सॉल्यूशन दे सकते हो। बस सिंपल सा चैप्टर है, बहुत इजी, बहुत सिंपल है। और यहाँ पे एक थोड़ा सा बस प्रायर नॉलेज आपको चाहिए होती है दो चीजों की, that is linear equation, जो कि हमने बहुत पहले बचपन से पढ़ा है। यस, क्या होता है लीनियर इक्वेशन? ये इक्वेशन जैसे होगी two x plus three y is equal to five, ये एक लीनियर इक्वेशन है। या फिर आपको मैं और दे दूं जैसे three x minus seven y is equal to eight, तो ये एक लीनियर इक्वेशन है इन टू वेरिएबल्स, दो वेरिएबल है उसमें एक लीनियर इक्वेशन फॉर्म करी। एक और चीज को आपको जानना होता है, that is called as linear inequality. Linear inequality ये भी पढ़ा हुआ है, या लीनियर इनइक्वेशन, जैसे two x minus three y is less than equal to eight, three x plus five y is greater than equal to eight, two x is less than equal to zero, x plus y is greater than equal to nine, ठीक है ना। तो ये सारी जो हमारी इक्वेशंस होती हैं इनको बोलते हैं क्या बेटा, क्या बोलते हैं? लीनियर इनइक्वेशंस। ये, ये सारी इनइक्वेशंस होती हैं जिनको बोलते हैं हम लीनियर इनइक्वेशन। हम इस पर्टिकुलर चैप्टर में अगर इतना कंसेप्ट जानते हैं तो बहुत इजीली इस चैप्टर में कमांड पा सकते हैं, क्योंकि linear programming में होगा क्या, आपको कुछ लीनियर इक्वेशन या फिर लीनियर इनइक्वेशन दी गई होंगी या आपको फॉर्म करनी होंगी।
ये या आपको कुछ इक्वेशन दी गई होंगी एंड इनके साथ साथ में आपको एक लीनियर फंक्शन दिया गया होगा, लीनियर फंक्शन दिया गया होगा। लीनियर फंक्शन क्या होता है, कह रहा है कि यहां पर हमारा मान लो एक लीनियर फंक्शन ऐसा दिखेगा आपको, a x plus b y, ठीक है, मतलब यहां पर इसके इक्वेट में कुछ नहीं होगा, बस जैसे यहां वाला पार्ट है ना हमारा, ये वाला पार्ट ऐसा, ये एक लीनियर फंक्शन बन जाता है, इतना वाला पार्ट, ठीक है। ये वाले पार्ट को रिमूव कर दो, यहाँ पर जैसे इधर वाले पार्ट है ना, इसको हम लीनियर फंक्शन बोलते हैं, ठीक है। जो हमारा गोला वाला पार्ट है उसको एक लीनियर फंक्शन बोलते हैं। एक लीनियर फंक्शन दिया गया होगा आपको, बाकी कुछ लीनियर इक्वेशन इनइक्वेशन दी गई होंगी, और हमें क्या करना होगा, इस वाले को, इस वाले को हमें मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करने के लिए बोला गया होगा। बहुत सिंपल काम है, बहुत सिंपल। अभी एग्जांपल से समझाऊंगा तो समझ में आएगा, ठीक है। बहुत सिंपल, बहुत इजी काम है, सारा काम यही इसी से रिलेटेड करना है। अब हमें जो पढ़ना है वो सिर्फ दो वेरिएबल, जैसे x और y ले लिया ना, दो वेरिएबल ऐसा हो गया, या फिर यहाँ पे मैंने ले लिया a x one plus b x two, तो यहाँ पे एक्स वन और एक्स टू वेरिएबल हो गया। हमें सिर्फ दो वेरिएबल वाला पढ़ना है यहाँ पे LINEar PROGRAMMING के अंदर में। आपका LINEar PROGRAMMING के अंदर में जो यूज हो सकता है वो मल्टीपल के लिए यूज हो सकता है। जैसे मैं बोलूं यहाँ पर, ये भी आपका एक लीनियर फंक्शन बन सकता है, और इसको भी अगर मैं मैक्सिमाइज मिनिमाइज करना चाहूंगा तो ये भी LINEar PROGRAMMING में ही कवर होगा, जहां पे आपके एक दो तीन चार वेरिएबल आ रहे हैं, बट ये हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, हमें नहीं पढ़ना है। बट पॉइंट ये आ रहा है कि सर ये जो हमें पढ़ना है कि यार किसी चीज़ को मैक्सिमाइज करना है या मिनिमाइज करना है, ऐसा कुछ दिखने वाला, इसका पर्पस क्या है, इसको कहाँ पे यूज किया जाता है। हमें तो सर कॉमर्स के स्टूडेंट में रियल लाइफ सिनेरियो में चीज़ों को समझना होता है कि रियल लाइफ में इसका पर्पस क्या है, इसको क्यों यूज करना है, क्या मेरे लिए ये पर्टिकुलर मैथ्स का पार्ट, because हम Applied Maths के स्टूडेंट हैं, क्या आगे एप्लीकेबल है या फिर हम ऐसे ही पढ़ रहे हैं, है ना। ये एक पर्टिकुलर क्वेश्चन आता है बच्चों का। तो इसका पर्पस क्या है उसको मैं आपको तीन एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखो, आप बड़े हो गए, बहुत बड़े इंसान बन गए, ठीक है, आपने अपना खुद का फैक्ट्री डाला। अब फैक्ट्री जब आप डालते हो तो आपको पता है यार अलग-अलग टाइप के खर्चे आते हैं। जैसे खर्चा आता है कि यार जो मशीन है उसको खरीदने का खर्चा आता है, आपको लेबर का खर्चा आता है यार, आपको इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा आता है, अलग-अलग टाइप के खर्चे आ रहे होते हैं। तो आप चाहते हो कि मैं मिनिमाइज कर दूं कॉस्ट को, आप चाहते हो जब अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो कि मैं मिनिमाइज कर दूं कॉस्ट को, तो ये मिनिमाइज करने के लिए आपके पास में अलग-अलग टाइप की प्रॉब्लम्स है। मैं हर एक प्रॉब्लम को एक वेरिएबल मान लेता हूं। जैसे मैंने बोला कि आपकी मशीनरी का जो खर्चा है वो एक्स वन है, ठीक है, आपके जो लेबर का खर्चा है वो एक्स टू है, आपकी जो आ, क्या नाम है यहाँ पर आ, बिजली का खर्चा है वो एक्स थ्री है और मिसलेनियस और खर्चे हैं एक्स फोर है, ठीक है। तो कोई ज्यादा होगा, कोई कुछ होगा, कोई कुछ होगा। मान लेते हैं यहाँ पर ये ए एक्स वन टोटल खर्चा है, यहाँ ए बी एक्स टू ये टोटल खर्चा है, यहाँ सी एक्स थ्री ये टोटल खर्चा है और यहाँ ये डी एक्स फोर टोटल खर्चा है। यस, तो अगर मैं देखता हूं ये सारा इनका सम जो होगा ये पर्टिकुलर कॉस्ट आपकी जेब से जाने वाली है। आप इसको मिनिमाइज करना चाहते थे, इसको मिनिमाइज करने के लिए, इसको मिनिमाइज करने के लिए आपको क्या सीखना पड़ेगा, आपको सीखना पड़ेगा LINEar PROGRAMMING। यस, समझ में आया? सेम इसी के अंदर आप प्रॉफिट को चाहते हो कि यार ये खर्चा तो हो रहा है, मैं जो आउटपुट प्रोडक्ट निकाल रहा हूं वो मान लो आपने जो मैन्युफैक्चरिंग करी है वो तेल की करी है, अब सरसों का तेल की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो तो वो एक आपका वेरिएबल बनकर आ गया। आप कर रहे हो मान लीजिए कोई घी की तो उसका एक वेरिएबल आ गया। आपने किसी और चीज़ की करी, मतलब ऑयल है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, तो वो सारों का जो प्रॉफिट है उसको आप मैक्सिमाइज करना चाहते हो तो वहां से भी एक फंक्शन निकल कर आएगा जिस पे हम काम करने लगेंगे। तो बहुत अच्छा यूज केस है, आगे पढ़ोगे प्रॉपर रियल लाइफ एग्जाम्पल सिखाऊंगा। ये तो आपका था कि भाई बिजनेस रिलेटेड। अब दूसरा, हम ऑब्वियसली बात है हेल्दी रहना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि यार हम तंदुरुस्त रहें, लाइफ के अंदर में कोई दिक्कतें ना आए। तो अगर आप किसी डाइटिशियन से बात करोगे तो वो बताएगा कि आपके पास में यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर चीज़ों पे ध्यान देना होता है। एक जिसको कार्बो कार्बोहाइड्रेट्स बोलते हैं, कुछ प्रोटीन्स होंगे, कुछ देन हमारे आ, क्या नाम है फैट्स आ जाएंगे, ऐसे अलग अलग चीज़ें होती हैं। तो वो बोलेगा कि यार कुछ चीज़ों को मिनिमाइज कर दे, कुछ चीज़ों को मैक्सिमाइज कर दे, कुछ चीज़ों को मिनिमाइज कर दे, कुछ चीज़ों को मैक्सिमाइज कर दे। तो ये मिनिमाइज मैक्सिमाइज की प्रॉब्लम जो हमारी डाइट को अच्छा मेंटेन करने में आती है उसको भी हम एलपीपी से प्रॉपर बना सकते हैं कि भाई हम हम मैक्सिमम प्रोटीन वाले फूड खाएं, है ना, है ना, प्रोटीन फूड खाएं, और मिनिमम हम चाहते हैं क्या लेना भाई, हम क्या चाहते हैं मिनिमम, हम चाहते हैं फैट लेना, है ना। तो ये मैक्सिमम और मिनिमम किस प्रकार से अलग अलग फूड के कॉम्बिनेशन से बनेगा ये हम सीखेंगे। आपको इसका प्रॉपर एग्जांपल सिखाऊंगा क्लास के एंड तक। फिर हम ट्रांसपोर्टेशन की प्रॉब्लम करते हैं। आप बिजनेस कर रहे हैं भाई, आप बिजनेस के अंदर जो आपने सामान बनाया है यहाँ पर उसको आगे भेजना भी तो होगा, पैन इंडिया भेजना मतलब पूरे इंडिया में फैलाना है उसको, ठीक है। अब मुझे है कि यार मुंबई में मेरा कोई एक फलाना जो है रिटेलर है वो मेरे से सामान मांग रहा है। अब आपको पता है कि यार दिल्ली में भी एक मेरा जो है ऑफिस है, एक मेरा गुजरात में भी ऑफिस है, एक मेरा कन्याकुमारी में भी ऑफिस है। तो आपने हिसाब लगाया खर्चा कम कम से आया, तो खर्चा कम कहाँ से आया, मतलब मिनिमम खर्चे के ऊपर फोकस कर रहे हो। तो जहां भी वर्ड आप मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना चाहते हो तो वहां पे आपका LINEar PROGRAMMING यूज में आता है। बात समझ में आई? तो यहां पे हमें इस इस चीजों को लेकर समझना है LINEar PROGRAMMING। तो अब समझना क्या है, किस प्रकार से इसको फॉर्म करते हैं, उसके लिए हमें कुछ जानना होगा, जिसको बोलते हैं।
Basic definitions of linear programming, ठीक है, उनके बारे में जानना होगा। फिर हम सीधा बताएंगे आपको कि linear programming में करते क्या है, किस प्रकार से करते हैं। ओके, तो जैसे मैं आपको बोलता हूं यहां पर कि सबसे पहले अगर आपको क्या करना होगा, एक फंक्शन बनाना होगा जिसको आपको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। फंक्शन बनाना होगा जिसको आपको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। सबसे पहला काम ये रहता है, ठीक है, मिनिमाइज करना है। ओके, मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है। इस फंक्शन का पूरा नाम होता है ऑब्जेक्टिव फंक्शन, ठीक है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। जैसे मैंने इस केस में एक बनाया ना, ये ये एक टाइप का ऑब्जेक्टिव फंक्शन है। तो मैंने क्या किया था वहां पे, कुछ वेरिएबल्स लिए थे। जैसे मैंने वेरिएबल क्या लिया था, एक्स वन लिया था, एक्स टू लिया था, एक्स थ्री लिया था, एक्स फोर। मान लो आपके पास में बहुत सारे वेरिएबल है, एन तक वेरिएबल है, तो एक्स एन वेरिएबल लिए। और फिर हमने कुछ कांस्टेंट लिए, जैसे वहां पे ए बी सी डी लिए थे ना, अब थोड़ा सा सिंपल नाम लेते हैं। मैंने ए वन इसका कांस्टेंट लिया, इसका ए टू कांस्टेंट लिया, इसका ए थ्री लिया, इसका ए फोर लिया, इसका ए फाइव, ठीक है। X one, X two, X three क्या है, वेरिएबल, मतलब जो वेरी हो सकता है। A one, A two, A three क्या है, कांस्टेंट, मतलब जिसकी वैल्यू फिक्स रहने वाली है, ठीक है। सो ये रहेगा। और फिर हमें क्या करना होगा, इन सबको ऐड करना होगा, इन सबको ऐड करना होगा। तो ये बन जाएगा हमारा एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन। हमारा काम रहता है कि इस फंक्शन की मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू निकालने के लिए। जनरली हम मैक्सिमम वैल्यू को कैपिटल एम से डिनोट करने वाले हैं और मिनिमम वैल्यू को हम स्मॉल एम से डिनोट करने वाले हैं, ठीक है। ये मैं आपको बेसिक बता रहा हूँ। तो जनरली हम यहाँ पर जैसे देखो मैंने बहुत सारे वेरिएबल ले लिए, हमें जो सॉल्व करना होगा यहाँ पर दो वेरिएबल वाला करना होगा। ऐसे आएगा a two x one plus three x two, इसको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करके दिखाइए, या इसकी हमें मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू बताइए अकॉर्डिंग टू गिवन सिचुएशन, ठीक है। यस, सो ऐसा भी हो सकता है जैसे three x plus four y, अब यहाँ पे एक्स वन एक्स टू की जगह मैंने एक्स वाई ले लिया, तो वेरिएबल्स ही है ना, बट दो ही लेने हैं, एक और दो, यहाँ पे भी एक और दो। हमें सिर्फ इतना ही सॉल्व करना है। हमें इसको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना हुआ तो बेसिकली अगर ऐसा करना है तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन ऑफ एलपीपी बन जाता है, पहली चीज। सेकंड चीज, हमारे जितने भी हमारे ये वेरिएबल हैं, x1 हो गया, x2 हो गया, x3 हो गया, इन सारों की वैल्यू पॉजिटिव और मैं बोल सकता हूं ग्रेटर देन जीरो रहेगी। इसको लिख लीजिए अपने नोट्स में, ठीक है। मतलब x1 will be greater than equal to 0, x2 is greater than equal to 0, x3 is greater than 0 and so on. अगर मान लो आपने xy लिया है फंक्शन तो x भी ग्रेटर देन जीरो होगा, आ, मतलब वेरिएबल आपने x और y लिया है तो ये भी हमारा ग्रेटर देन जीरो होगा। मतलब जो भी हमारे वेरिएबल्स होंगे जिनको हम यहाँ पे कहते हैं डिसीजन वेरिएबल, because वो डिसाइड करता है कि आपका आंसर क्या आने वाला है। यस, सो वो सारे वेरिएबल की वैल्यू पॉजिटिव आने वाली है। इसी को बोलते हैं non negative restrictions on on decision variable. पूरा आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। मतलब ये डिसीजन देगा भाई हमारी वैल्यू जो है कब मैक्सिमम है कब मिनिमम है, ठीक है। देन आएंगे कॉन्स्टेंट्स। अब हमें मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना होगा, ठीक है। सो यहां पर हमारे पास में कुछ, मैंने बोला ना कि एक्सेप्ट ये वाला जो एक फंक्शन होगा, कुछ, अ, और भी linear equation and linear inequation होने वाली है, ठीक है। कुछ और भी linear equation and linear inequation होने वाली है। तो वहां पे साइन कुछ बेटा इस प्रकार के आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। ये सारे जो साइन आपको दिखते हैं इन्हीं को बोलते हैं हम कॉन्स्टेंट्स, ठीक है, बस सिंपल है। तो इन सब का मिक्सचर बना के हम जो है यहाँ पर आगे पढ़ने वाले हैं। तो एक क्वेश्चन की हेल्प से आपको पहले मैं एलपीपी फॉर्म करना सिखाता हूं, देन उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है भाई। चलो तो आ, फिर मैं आपको ग्राफिकली फीजिबल रीजन क्या होता है, नॉन फीजिबल रीजन क्या होता है, ये भी कुछ डेफिनेशन बची है, बट इसको हम आगे बताएंगे। वहां से एक ऑप्टिमल सोल्यूशन क्या होता है वो भी बताएंगे। बट जिन चीज़ों का यूज़ किया है, जिन चीज़ों को भी पढ़ा है, उसके हेल्प से हम एक दो क्वेश्चन को सॉल्व करके linear programming की जो हमारी पूरी कंडीशंस होती हैं उसकी किस तरीके की आपको इक्वेशन, इनइक्वेशन और लीनियर फंक्शन दिखता है उस पर रिप्रेजेंट करके दिखाते हैं, ठीक है। यस, जैसे यहाँ पे बोला गया है two tailors A and B earn rupees three hundred and rupees four hundred per day respectively. अच्छा, A can stitch six shirts and four pairs of trousers while B can stitch ten shirts and four pairs of trousers per day. To find how many days should each of them work and if it is desired to produce at least sixty shirts and thirty-two pairs of trousers at a minimum labor cost. देखो, अब सबसे पहले अपने को ना, जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ना, सबसे पहले हमें क्या करना है, फर्स्ट स्टेप बता रहा हूं, हमें सबसे पहले अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव फंक्शन का मतलब क्या है कि भाई किस चीज को हमें मैक्सिमाइज या फिर मैक्सिमाइज या फिर मिनिमाइज करना है, हमें पहले ये चीज ढूंढनी है। देखो क्या चीज को लग रहा है कि मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करनी है, सबसे पहला काम ये करने का है। तो हमें क्या बोला गया है कि भाई हमें मिनिमम लेबर कॉस्ट पे, मिनिमम लेबर कॉस्ट पे हमें अपना सारा काम करना है। तो मिनिमाइज क्या करना है, लेबर कॉस्ट। तो हमें लेबर कॉस्ट जो देगा ना वो क्या देगा भाई, हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन देगा, हमारा एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन देगा, ठीक है। अब ये जो तरीका बता रहा हूँ ना, इस तरीके से करोगे तो बहुत इजीली आंसर आएगा, अदरवाइज बच्चे ना कंफ्यूज ही हो जाते हैं कि सर बनाना कैसे है। ये वाला पार्ट मुश्किल है, उसके आगे तो सारा कुछ स्टेप्स हैं, उसको फॉलो करना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। सबसे मुश्किल काम बताऊं इसमें क्या है कि वेरिएबल चूज करना कि कौन सा वेरिएबल कहाँ पे फिट होना चाहिए, उल्टा सीधा कर दोगे गड़बड़ है। तो सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फंक्शन के को देखो, उसके अकॉर्डिंगली आप जाओ, ठीक है। सो कॉस्ट कहाँ दी हुई है, कॉस्ट देखो टू टेलर्स की कॉस्ट दी गई है, यस ये दिया है ना, दो tailors A and B earned rupees three hundred and rupees four hundred per day. तो मतलब आपका जो कपड़ा बनाया गया है उसकी कॉस्टिंग कहाँ आएगी? क्या कपड़े और उसके बारे में बात करी गई है? नहीं करी गई है। हमें बात करी गई है भैया उनकी लेबर की कॉस्टिंग को, है ना। लेबर कौन है भैया? जो ए और बी लेबर है, है ना। लेबर कौन है? ए एंड बी। सो हमारे लेबर कौन है भाई? एक ए है और एक बी है। ए कितना कमा रहा है? तीन सौ रुपए। बी कितना कमा रहा है? चार सौ रुपए, है ना जी। तीन सौ रुपए और चार सौ रुपए। अब समझो तीन सौ रुपए और चार सौ रुपए पर डे कमा रहा है। कितने दिन काम किया इन्होंने नहीं पता, क्योंकि हमारा काम क्या है, हमारा काम ये कितने दिन किया है नहीं बताना, इसको चेक करना पड़ेगा कि भाई किससे कितना दिन काम कराना है, है ना, किससे कितना दिन काम कराना है ये तो हमें चेक करना पड़ेगा। हमें सिर्फ इतना बोला गया है, हमें टोटल में साठ शर्ट और बत्तीस पेयर ऑफ ट्राउजर बनवाने हैं। यस, इतना बोला गया है। सो, मान लो, मान लो ए ने काम किया है एक्स डे, बी ने काम किया है वाई डे, ठीक है। जो भी ऑब्जेक्टिव फंक्शन को मिनिमाइज या मैक्सिमाइज करना होगा ना, उसी के रिलेटेड में हमारे वेरिएबल आते हैं, इस बात को याद रखना, ठीक है। सो, हमें मिनिमाइज क्या करना है? लेबर कॉस्ट को। तो लेबर कौन है? ए और बी, इनकी कॉस्टिंग 300 पर डे और 400 पर डे। तो जितना मैं मिनिमम डेज काम करवा सकता हूं इनसे, वो हमारा मिनिमम कॉस्ट बनेगा। तो to fulfil this particular conditions, ठीक है। यस, सो ए से काम करा है एक्स डे, ए से काम करा है एक्स डे, बी से काम करा है वाई डे। तो हमें मिनिमाइज किसको कराना है? इनकी कॉस्ट को। सो ए की एक दिन की कॉस्ट 300 है, एक्स दिन की कॉस्ट कितनी हो जाएगी? 300 इंटू एक्स। बी की एक दिन की कॉस्ट चार सौ रुपए है, वाई दिन की कितनी हो जाएगी? 400 वाई। तो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या बन जाएगा? 300x plus 400y। हमें इस कॉस्ट को मिनिमाइज कराना है, यही है ना लेबर कॉस्ट। भाई ए एक लेबर है, उसकी एक दिन की कॉस्ट 300 है, एक्स दिन की 300x है, बी की एक दिन की कॉस्ट 400 है, वाई दिन की 400 वाई है। तो हमें इसको मिनिमाइज कराना है। तो सबसे पहला काम ये कर रहे हो, इसके आगे बहुत आसान है। बच्चे ये डिफाइन नहीं कर पाते कि यार एक्स और वाई वेरिएबल क्या है, इसको बता लिया बस हो गया काम हमारा। बस ये काम करना बहुत जरूरी है, ठीक है। क्लियर है भाई? अब क्या बोल रहा है? कह रहा है A can stitch six shirt and four pair in a day. तो अब इसी को ना ए एक्स डे काम कर रहा है, बी वाई डे काम कर रहा है, इसके रिगार्डिंग अपन एक टेबल बना लेंगे, ठीक है। ए हमारा क्या करता है भाई? शर्ट बनाता है और साथ में पैंट बनाता है, जिसको हम ट्राउजर बोल रहे हैं। कितनी शर्ट बनाता है एक दिन में? छह शर्ट। ट्राउजर कितने बनाता है? चार ट्राउजर। बी क्या कर रहा है? दस शर्ट बना रहा है, है ना। शर्ट के आगे दस लिख दिया। और ट्राउजर कितने बना रहा है? अगेन ये भी चार बना रहा है।
अब क्या बोला गया है, हमें डिजायर्ड है एटलीस्ट 60 शर्ट्स, तो मतलब जितनी शर्ट ए बनाए टोटल एक्स दिन में और जितनी वाई बनाए हमारा, जितनी बी बनाए हमारा वाई दिन में, उन दोनों का टोटल मिला के एटलीस्ट 60 होना चाहिए, मतलब मिनिमम से मिनिमम 60 आना चाहिए। तो मतलब इन दोनों का जो सम आएगा that is six into X plus में टेन इंटू वाई का जो सम आएगा that should be greater than equal to sixty होना चाहिए। मतलब यही हो गया, ठीक है। तो हमने पहले क्या किया, टेबल की फॉर्म में बनाया, फिर देखा कि यार ए बना रहा है छह, बी बना रहा है दस, तो इसका मतलब क्या है भाई कि शर्ट की अगर हम बात करते हैं तो टोटल ए से कितनी शर्ट बनेंगी, एक दिन में छह बनती हैं तो एक्स दिन में छह एक्स बनेंगी। वाई बी अगर जो है एक दिन में दस बनाता है तो वाई दिन में कितनी बनाएगा, टेन इंटू वाई बनाएगा। इन दोनों का सम एटलीस्ट सिक्सटी होना चाहिए, मतलब ग्रेटर देन इक्वल टू सिक्सटी होना चाहिए। सेम ट्राउजर से इक्वेशन बनाओ, ट्राउजर से अगर इक्वेशन बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, कह रहा है कि एक दिन में ट्राउजर बनाता है चार ए, एक्स दिन में बनाएगा फोर एक्स। एक दिन में चार ट्राउजर बनाता है बी, वाई दिन में बनाएगा फोर वाई। इन दोनों का सम बेटा ग्रेटर देन थर्टी टू होना चाहिए, इन दोनों का सम ग्रेटर देन थर्टी टू होना चाहिए। सो हमारे पास में यहां पे क्या आया, दो लीनियर इक्वालिटी आई, एक आई six x plus ten y is greater than equal to sixty and एक आई four x plus four y is greater than equal to thirty two. अब इसके अंदर में अगर कुछ कट पिट रहा है तो उसको कट पिट कर देना। जैसे कि मेरे को दिख रहा है कि यार मैं इसको ना टू से डिवाइड करा सकता हूँ, है ना, मैं इसको पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड करा सकता हूँ, मतलब हर एक चीज को टू से डिवाइड करा दो तो ये बन जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में भी और राइट हैंड साइड में भी, तो ये बन जाएगा थ्री और यहाँ बन गया फाइव, तो three x plus five y is greater than equal to thirty, जो कट पिट सकता है। यहाँ मैं इसको अगर फोर से डिवाइड कराऊं तो हो रहा है हर एक आइटम फोर से डिवाइड, हाँ, तो x plus y is greater than equal to eight हो गया। तो ये यहाँ पे हमारी दो लीनियर इनइक्वालिटी आई, ठीक है, यही होगा, हमें मिनिमम से मिनिमम दो लीनियर इनइक्वालिटी चाहिए होंगी to find out the maximum and minimum value of two variable of function, ठीक है। दो वेरिएबल का फंक्शन है, उसके लिए मुझे मिनिमम दो चाहिए होंगी, तो दो चाहिए। इसके अलावा हमें ये चीज अपने आप पता है कि भाई x और y की value greater than equal to zero है। तो यहाँ पे अगर बोल रहा है ना formulate this as an LPP, तो यहाँ पे क्या करने का अपने को ऑब्जेक्टिव फंक्शन लिखना है three hundred x plus four hundred y. हमें बताना है कि जो गिवन कंडीशन है उसके अकॉर्डिंगली एक इक्वेशन ये बन, एक लीनियर इनइक्वेशन ये बन रही है और दूसरी ये बन रही है जहां पे x और y की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है। तो ये पूरा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। यस, याद रहेगा भाई, ये चीज याद रहेगी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसको अच्छे से याद रखने का है। अब इसी प्रकार से एक और क्वेश्चन चलो मुझे आप करके दिखाओ। क्या कह रहा है देखो, कह रहा है small firms manufacturing necklace and bracelets. अच्छा, नेकलेस और ब्रेसलेट बनाती है। The total number of necklace and bracelets that it can handle per day is at most 24. अच्छा जी, it takes 1 hour to make a bracelet and half an hour to make a necklace. The maximum number of hours available per day is 16. If the profit of a necklace is rupees 100 and that of the bracelet is 300, formulate an L P, LPP for finding how many of each should be produced daily to maximize the profit. Word पकड़ लिया मैक्सिमाइज, तो हमें ऑब्जेक्टिव फंक्शन सबसे पहले बनाना है, ठीक है, बनाओ भाई। अब पहले वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा बच्चों को टफ लगा होगा कि सर ये तो हमसे नहीं हो पाएगा, बट अब दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे फिर लगेगा कि यार ये तो बहुत ईजी है। हमें ऑब्जेक्टिव फंक्शन के लिए प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है, तो प्रॉफिट कहाँ दे रखा है? एक ब्रेसलेट का प्रॉफिट दे रखा है हमें, एक नेकलेस का दे रखा है हमें 100, तो जो दिया हुआ लिख लो। एक नेकलेस का दिया हुआ है 100 रुपीज और एक ब्रेसलेट का दिया हुआ है हमें 300, ठीक है, एक का दिया हुआ है। अब बनाओगे कितना, इन्हीं को ही मानना, ठीक है, दो चीजें दी हुई हैं, मतलब यही दो हमारे वेरिएबल होने वाले हैं। एक का इतना है तो हम मान लेते हैं एक्स ये बनाएंगे तो एक्स का कितना हो जाएगा 100x। मान लेते हैं वाई ब्रेसलेट बनाएंगे तो वाई ब्रेसलेट बनाएंगे तो हमारे वाई, अ, थ्री हंड्रेड वाई इसका प्रॉफिट हो गया। तो हमें क्या करना होगा ऑब्जेक्टिव फंक्शन में दिस प्लस दिस को मैक्सिमाइज करना है। हमें क्या करना है, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है भाई, इसको मैक्सिमाइज करना। अब मैक्सिमाइज करने के लिए मैंने आपको क्या बोला, यहां पे हमें दो लीनियर इनइक्वेशन बनानी पड़ेंगी। क्या बनाना होगा जी, इसको यूज करने के लिए हमें दो लीनियर इनइक्वेशन बनानी पड़ेंगी टू फॉर्म एन एलपीपी। वो इस गिवन डेटा से होगी। जैसे यहाँ पहले लिख रखा है the total number of necklace and bracelets that it can handle per day is 24। तो मतलब पर डे में अगर मैं बोलता हूं एक्स ब्रेसलेट बनते हैं और वाई ब्रेसलेट बनते हैं, तो एक्स प्लस वाई हमारा मैक्सिमम से मैक्सिमम जो बना सकता है ना बेटा, वो 24 बना सकता है। तो मतलब इसकी वैल्यू मैक्सिमम से मैक्सिमम 24 होनी चाहिए। तो मतलब x plus y maximum that is less than equal to 24 होना चाहिए, इससे ज्यादा पॉसिबल नहीं है। तो एक बन गई। दूसरा, it takes 1 hour to make a bracelet and half an hour to make a necklace. अब समझो, इसने ब्रेसलेट बोला है 1 आवर लेता है, एक्स आवर लेता है, हाफ एन आवर लेता है नेकलेस को, ठीक है। सो मतलब अगर एक नेकलेस बनाना है तो हाफ एन आवर लगेगा, एक्स नेकलेस बनाना है तो हाफ इंटू एक्स लगेगा। इसको ध्यान से पढ़ना भाई, कई बार इंफॉर्मेशन पहले कुछ और देगा बाद में कुछ और। नेकलेस वाली इंफॉर्मेशन इसने बाद में दी है, half an hour to make a necklace, मतलब ये बाद में दिया है। एक नेकलेस बनाने के लिए आधा घंटा, एक्स नेकलेस बनाने के लिए हाफ इंटू एक्स हो जाएगा। सेम एक ब्रेसलेट बनाने के लिए एक घंटा, तो वाई बनाने के लिए 1 इंटू वाई।
यस, ठीक है भाई, ओके। अब ये क्या कह रहा है कि एक दिन के अंदर में मैक्सिमम ये 16 घंटे काम कर सकता है। तो मतलब इसको बनाने के लिए इतने घंटे चाहिए, एक्स बनाने के लिए हाफ इंटू एक्स घंटे चाहिए और वाई को बनाने के लिए, अ, वन इंटू वाई घंटे चाहिए। इनका सम मैक्सिमम से मैक्सिमम 16 होना चाहिए, मतलब इससे ज्यादा ये मशीन काम ना करने की, ठीक है, या एक मैन्युफैक्चरर काम ना करने का। यस, सो ये दो कंडीशन बन गई। अब इसको सिंप्लीफाई करके लिखना है, पहले वाली तो सिंप्लीफाई लिख रही है, तो यहाँ से ये कंडीशन तो एकदम सिंप्लीफाइड है। इसको करेंगे तो मैं अब कई बार ऐसा नहीं कि हर बार डिवाइड होगा, मल्टीप्लाई भी हो सकता है। जैसे मैंने इसको भी 2 से मल्टीप्लाई कराया लेफ्ट हैंड साइड में और 2 को इससे कराएंगे, तो 2 को इससे कराएंगे तो ये इससे भी मल्टीप्लाई होगा और इससे भी होगा, तो 2 into one by two x, तो एक्स बच गया, और 2 इंटू वाई हमारा टू वाई हो गया, और यहाँ पर हो गया less than equal to thirty two. तो एक हमारी ये आई है और एक ये आई है, और हमें जहां पता है x की वैल्यू एंड y की value should be greater than zero, ठीक है, नहीं नहीं ग्रेटर देन जीरो, उससे भी ज्यादा आएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा गया है, it been given that the at least one of each should be produce. तो मतलब x और y दोनों मिनिमम से मिनिमम एक प्रोड्यूस होने चाहिए। तो हमने यहाँ पे जो लिखा ना x y greater than zero, कह रहा नहीं बेटा पॉजिटिव तो है, बात तेरी सही है, ये तो तब था कि जब दिया गया कुछ ना हो, बट यहाँ सीधा सीधा इसने बोल दिया x को जो है मिनिमम से मिनिमम एक तो बनाना ही है, यही बोल रहा है ना आखिरी लाइन में, तो सबको ध्यान से पढ़ना है, और y को भी मिनिमम से मिनिमम एक तो बनाना ही है। तो ये सारा कुछ हमारा एलपीपी फॉर्म हो रहा है, बात समझ में आई, ठीक है। तो इस प्रकार से फॉर्म करना है। तो क्या स्टेप्स हैं, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाओ, फिर उसके बाद में हमें पता है कि यार अगर दो वेरिएबल है तो दो लीनियर इनइक्वेशन बनने वाली है, जहां सबसे पहले हमें ध्यान देना है कि भाई जो ये कॉन्स्टेंट्स है लेस देन इक्वल टू होगा या फिर ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन लगेगा, जैसे यहाँ लगा, ठीक है। इनको जज करना है सही से, दैट विल डिपेंड ऑन क्या करना, क्या मैक्सिमाइज करना है या मिनिमाइज करना है, ठीक है, ये चेक करने का है। फिर उसके बाद में हमें देखना है कि जो ये एक्स और वाई वेरिएबल है ये पॉजिटिव आएंगे या नहीं आएंगे। कई बार हो सकता है कि ये पॉजिटिव की जगह बोले कि यार ये तो एक या दो नंबर से भी बड़ा आना चाहिए, जैसे इस क्वेश्चन में दिया गया। तो ये सारा कुछ फॉर्म करता है LPP. This is your answer. बात समझ में आई? तो ऐसे हमें एलपीपी को फॉर्म करना सीखना होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से करेंगे। अब आपके पास में एक्सरसाइज है, वहां से और क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हो, बेस्ट तरीके से प्रैक्टिस करिए, ठीक है भाई लोगों। करोगे प्रैक्टिस? करते हो पिंकी प्रॉमिस? सच्ची सच्ची बताना। तो यहाँ पे हमारा एलपीपी वाला पार्ट कंप्लीट हुआ। सच्ची से समझ में आया तो जल्दी से कमेंट करके बताइए सर समझ में आ गया है, अब हम फोड़ देंगे, मचा देंगे और मस्त तरीके से ये वाले चीज को खुद से कर लेंगे, ठीक है।
अगर एलपीपी किस तरीके से फॉर्म करते हैं ये आपका रेडी हो गया है, तो फिर उसके बाद हमें बात करनी है कि यार एलपीपी फॉर्म तो कर दिया है, हमारा मेन काम क्या है, इसको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज कराना। ये कैसे करेंगे, ये कैसे करेंगे? तो इसका सॉल्यूशन हम सिर्फ ग्राफिकली सीखने वाले हैं। ग्राफिकली सीखने के लिए हमें सीखना होता, हमें जानना पड़ता है जिसको बोलते हैं feasible and non feasible region. अगर हमने क्या करना था, अगर जो हमने एलपीपी बनाई है ना बेटा, ये एलपीपी को हम क्या करने वाले हैं, अब इन LINEar PROGRAMMING को हम कन्वर्ट करने वाले हैं in the form of graph. ठीक है, बेसिकली याद करो लीनियर इनइक्वेशन को ग्राफ में कैसे बनाते थे, याद आ रहा है हमें? लीनियर इनइक्वेशंस को ग्राफ में क्या होता था, जितनी भी लीनियर इनइक्वेशंस होती हैं हम उसको पहले कन्वर्ट करते थे इक्वेशन में और उसके अकॉर्डिंगली लाइंस ड्रॉ करते थे, याद करो, है ना, ऐसे कुछ लाइंस बनाते थे। पढ़ा था इस चैप्टर में ना, एक चैप्टर आया था हमारा लीनियर इनइक्वेशन का, उसमें पढ़ा था, ऐसे लाइन ड्रॉ करते थे। फिर उसके बाद में हम देखते थे कि यार साइन बदल देते थे, फिर इक्वेशन का साइन हम बदल देते थे किसमें भाई, जो हमारे लेस देन जो भी गिवन साइन होगा उनमें बदल देते थे। फिर उसके अकॉर्डिंगली चेक करते थे कि हमारा कौन सा रीजन कॉमन आ रहा है, है ना, कौन सा रीजन कॉमन आ रहा है। इस रीजन को क्या बोलते थे हम, कॉमन रीजन। क्या बोलते थे भाई, कॉमन रीजन। ये रीजन बन जाता है हमारा कॉमन रीजन। ओके, तो अब जो ये कॉमन रीजन है ना, ये कॉमन रीजन क्या हमारा फिजिबल होगा या नॉन फिजिबल होगा, ये चेक करने का एक बहुत सिंपल तरीका है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर रीजन फिजिबल होगा तभी हम उसको LINEar PROGRAMMING के थ्रू से मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करा सकते हैं। फॉर नॉन फिजिबल रीजन हम एलपीपी के अंदर में मैक्सिमाइज एंड मिनिमाइज कराना पॉसिबल नहीं होता। याद रखना कि non for non feasible region, लिख लो भाई इस चीज को, <clears throat> for non feasible region linear programming हमारा का जो ऑप्टिमल फंक्शन, जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन आता है वो मैक्सिमाइज एंड मिनिमाइज नहीं होता। क्या बोला मैंने, for non feasible region, for non feasible region हमारा जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन आता है that can not be maximise और मिनिमाइज। ठीक है, सिर्फ हम जो हमारा ये वाला फिजिबल रीजन आएगा उसी के अंदर में हम ऑब्जेक्टिव फंक्शन को मैक्सिमाइज कैन बी मैक्सिमाइज्ड और मिनिमाइज्ड, ये यहीं पे करवा सकते हैं। बट सर इस बात का मतलब क्या हुआ, कह रहे हैं कि देखो हम मैं कुछ रीजन्स बना के दिखाता हूँ, इसकी हेल्प से आपको समझ में आ जाएगा। मान लो ये हमारा एक रीजन है, ठीक है, मान लो ऐसा कुछ एक रीजन आया मेरा, जैसे इसमें आ रहा था ना इस ग्राफ के अंदर में, ठीक है, ये वाला एस आया, ठीक है। मान लो मेरा कुछ ऐसे अनबाउंडेड रीजन भी आता है, अनबाउंडेड क्या होता है वो समझाऊँगा मैं आपको, ठीक है। ये वाला जैसे एरिया आ गया ग्राफ का, ठीक है ना, यस, ग्राफ में ऐसे देखा था ना, ये वाला एरिया भी आता था, ओके। मैं इसको येलो से ड्रॉ कर देता हूँ ताकि क्लियर हो जाए। ये वाला जो एरिया हो गया।
यस, ये वाला, ये अनबाउंडेड बोलते हैं। मतलब कि भाई इसकी चारों तरफ में बाउंड्री है, इसकी बाउंड्री नहीं है। अगर चारों तरफ में बाउंड्री है उसको बोलते हैं बाउंडेड रीजन। अगर चारों तरफ में, में बाउंड्री नहीं है, देखो यहाँ पे इधर में तो बाउंड्री है बट इस तरफ की बाउंड्री नहीं है, तो इसको बोलते हैं अनबाउंडेड रीजन, ठीक है। और मान लो आपके और भी लिख देते हैं कुछ, जैसे ये आ गया, ये एक ऐसा कुछ आ गया आपका ग्राफ के अंदर में, या फिर ग्राफ के अंदर में कुछ ऐसा आ गया, ठीक है। अलग अलग टाइप के आ रहे हैं ग्राफ के अंदर में ना, ऐसे रीजन्स बनकर आ रहे हैं, या फिर आपका ग्राफ के अंदर में ऐसा आ गया कुछ, ठीक है, कि बीच में खाली है और साइडों में भरा हुआ है। अब इनमें से कौन सा हमारा फिजिबल है कौन सा नहीं है, बड़ा सिंपल तरीका चेक करने का। कह रहा है कि अगर आप कोई भी दो पॉइंट पिक करते हो आपके रीजन में, वहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सकते हो और उस सारी स्ट्रेट लाइन के जितने भी पॉइंट है वो फिजिबल रीजन में आ रहे हैं, तो वो हमारा, अब हमारे कॉमन रीजन में आ रहे हैं, तो वो हमारा फिजिबल रीजन है। जैसे इसमें कोई भी दो पॉइंट को ड्रॉ करोगे तो हमें क्या दिखेगा, वो सारा का सारा एरिया कवर हो रहा है फिजिबल रीजन में। यहाँ पे भी ये हमारा रीजन था, ठीक है। तो मैं कोई भी अगर दो पॉइंट पिक करता हूँ और यहाँ पे अगर मैं ड्रॉ करता हूँ क्या बेटा, एक स्ट्रेट लाइन, कोई भी दो पॉइंट पिक करके मैं ड्रॉ करता हूँ तो वो हमेशा कवर फिजिबल रीजन में कर रहा है। सेम यहाँ पे भी अगर देखोगे तो यहाँ पे भी कहीं पे भी ड्रॉ करोगे तो वो हमेशा एक कॉमन रीजन में ही ड्रॉ कर रहा है। तो मतलब ये तीनों एग्जाम्पल हमारे फिजिबल रीजन के हैं। जबकि यहाँ अगर ध्यान से देखोगे, मैंने एक पॉइंट ये वाला पिक किया, एक ये पॉइंट पिक किया, इनको ज्वाइन किया, तो इस वाले एरिया को देखोगे तो ये तो भैया बाहर में आ गया है ना, हमारी लाइन इस वाले एरिया में, इस वाले एरिया में बाहर में आ गई है, तो ये हमारा नॉन फीजिबल है, ठीक है ना। Because यहाँ वाला पार्ट जो है ये हमारा फिजिबल रीजन के बाहर से कवर हो रहा है, हमारे कॉमन रीजन के बाहर से कवर हो रहा है, ठीक है। Because इस वाले पार्ट में हमारा कॉमन रीजन के बाहर से आ रहा है लाइन, वो नहीं होना चाहिए। सेम यहाँ पे ये पॉइंट पिक किया, ये पिक किया, इसको मैंने ऐसे ड्रॉ किया, तो ये वाला जो पार्ट है ये आउट ऑफ कॉमन रीजन आ रहा है, है ना। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने पे पता चलेगा। यस, यहाँ पे इसको किया, यहाँ इसको किया, ये वाला एक पॉइंट इसको ड्रॉ किया, तो इस वाले पार्ट में आउट ऑफ कॉमन रीजन आ रहा है। यस, तो अगर वो कॉमन रीजन के बाहर से निकल गया पॉइंट तो हम बोलेंगे कि ये नॉन फीजिबल रीजन है, ठीक है। यस, और इस काम को करने के लिए बोलते हैं कि ये हमारा कॉन्वेक्स सेट में होना चाहिए। मतलब अगर हम पॉइंट्स को किसी दो पॉइंट को ज्वाइन करते हैं और वो सारा लाइन जो है वो पूरा का पूरा हमारा किसमें आता है भाई, कॉमन रीजन में आता है, तो वो फिजिबल रीजन है। It means that कि ये लाइन कॉन्वेक्स सेट फॉर्म कर रही है, यहाँ पे ये लाइन कॉन्वेक्स सेट फॉर्म कर रही है, यहाँ पे ये जो लाइंस है किसी भी दो पॉइंट को ज्वाइन किया इन the region, in the region. ऐसा नहीं कि पॉइंट बाहर से पिक कर लेंगे, नहीं बेटा, पॉइंट यहीं से पिक करना है, जो हमारा कॉमन रीजन है पॉइंट इसमें से ही पिक करना है। ऐसा नहीं कि मैं बाहर से पिक करूंगा यहां से, नहीं, पॉइंट कहां से पिक होगा, कॉमन रीजन में। अगर मैं किन्हीं दो पॉइंट को पिक करता हूं कॉमन रीजन के अंदर में, वो दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने पर हमें क्या मिलेगा बेटा, हमें वो दोनों पॉइंट की पूरी लाइन कहां मिलती है, इन द कॉमन रीजन। तो इस चीज को बोलते हैं कॉन्वेक्स सेट, और जहां कॉन्वेक्स सेट एग्जिस्ट होता है वही रीजन फीजिबल रीजन कहलाता है। यहां पे हमने देखा क्या है कि अगर मैं किन्हीं दो पॉइंट को पिक करता हूं इन द क्या भाई कॉमन रीजन, तो ऐसे कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स के लिए हमारा लाइन बाहर से जा रही है, तो मतलब ये कॉन्वेक्स सेट फॉर्म नहीं कर रही है लाइन, तो मतलब ये हमारा क्या है, नॉन फीजिबल रीजन है। बात समझ में आ गई? ये बहुत सिंपल सी है बट इंपॉर्टेंट बात है, इससे क्वेश्चन जज करना बहुत जरूरी है, ठीक है जी। अब क्या बोला, एक फिजिबल रीजन में ही हमारा सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है, ठीक है। फिजिबल रीजन के अंदर में हमारा जो है बेटा क्या होता है, सॉल्यूशन, जिसको बोलते हैं हम ऑप्टिमल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है। जिसका मतलब क्या हुआ, जो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन था ना, ऑब्जेक्टिव फंक्शन था ना, उसकी वैल्यू, मान लो ऑब्जेक्टिव फंक्शन मेरा z है जो कि कुछ ऐसा है मान लो, ठीक है, तो इसकी वैल्यू जो मैक्सिमम आ सकती है या जो इसकी वैल्यू मिनिमम आ सकती है, जो भी वैल्यूज आएंगी इन वैल्यूज को बोलते हैं हम क्या, ऑप्टिमल सॉल्यूशन, ठीक है। The maximum and minimum value of the objective function is called as क्या जी हमारा ऑप्टिमल uh, सॉल्यूशन। और ये कहाँ एग्जिस्ट होता है, हमारा सिर्फ फीजिबल रीजन में। यस, बहुत बार बता दी है एक बात। अब किसी पर्टिकुलर किसी पर्टिकुलर फिजियल फिजिबल रीजन में optimal solution for given objective function zero, one, two और मैनी हो सकते हैं, इन्फिनाइट भी हो सकते हैं इवन, ठीक है। तो मतलब अभी दिखाऊंगा, इन्फिनाइट सॉल्यूशंस भी आ सकते हैं, एक सॉल्यूशन भी आ सकता है, हो सकता है कि फिजिबल रीजन तो है फिर भी इसका कोई सॉल्यूशन नहीं आया, कोई भी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू नहीं आई है, ऐसा हो सकता है। मैक्सिमम वैल्यू को हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं जनरली, और मिनिमम वैल्यू को स्मॉल एम से डिनोट किया जाएगा। ओके, बस इन चीजों का ध्यान रखना है, ये कुछ बेसिक डेफिनेशन है जिसको ध्यान रखना है, जिसके थ्रू से हमारा एलपीपी फॉर्म होता है। हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। अब इसको ग्राफिकली कैसे ड्रॉ करते हैं इस पे बात करते हैं, बहुत छोटी सी चीज है। ग्राफिकली ड्रॉ करने के लिए हमें चेक करना होता है फर्स्ट चीज कि हमारा जो रीजन आ रहा है वो बाउंडेड आ रहा है या फिर अनबाउंडेड आ रहा है, पहले हम ये चेक करेंगे, ठीक है, ठीक है। और साथ में हम इसको देखेंगे कि हमारा क्या रीजन फिजिबल आ रहा है, ये पैरेलल ही हो जाएगा, और आ, क्या नाम है, नॉट फिजिबल आ रहा है, ठीक है।
ठीक है, ये हम चेक करेंगे कि हमारा जो रीजन आ रहा है वो किस टाइप का आ रहा है। अगर फिजिबल आ रहा है रीजन तो क्या वो बाउंडेड है या फिर अनबाउंडेड है, ये चेक होगा। सो, अगर मान लो आपका रीजन बाउंडेड आ गया, फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ आ गया, जैसे आपने ये ड्रॉ किया, यहाँ से अपनी जो लीनियर इनइक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए लाइंस ड्रॉ करी वो ऐसे करी, और लीनियर इक्वेशन जो कॉमन रीजन दे रहा है वो ये दे रहा है। तो अगर इस रीजन को ध्यान से देखोगे तो इसकी बाउंड्री फॉर्म हो रही है, ये बाउंड्रीज है, यस, ये इसकी बाउंड्रीज है। इस बाउंड्री के ना बेटा कुछ कॉर्नर है, ठीक है, ये कॉर्नर है, जैसे एक कॉर्नर हो गया, दूसरा एक कॉर्नर हो गया। कॉर्नर मतलब कि जहां पे लाइन जो जा रही है वो मुड़ रही है, ठीक है, उसको कॉर्नर बोलते हैं। या फिर इनको क्या बोलते हैं हम, कॉर्नर पॉइंट बोलते हैं एक तो, या फिर एक और नाम बचपन में पढ़ा था जब छोटी चड्डी पहनते थे, बहुत शरारत करते थे, वर्टेक्स बोलते हैं। तो ये क्या बोलता है ग्राफिकल मेथड की linear programming का जो linear programming एलपीपी का जो सॉल्यूशन होगा for the objective function, objective function का क्या आएगा जी, सॉल्यूशन, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिमल सॉल्यूशन। ऑप्टिमल सॉल्यूशन का मतलब क्या है बच्चा, जल्दी से बताओ, बताया ना अभी, फटाफट से कमेंट में बताओ क्या होता है ऑप्टिमल सॉल्यूशन। मतलब कि ऑब्जेक्टिव फंक्शन की जो मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू आएगी वो हमेशा कहां लाई करेगी, आपके इन कॉर्नर पॉइंट पे। ये हमारी थ्योरम बोलती है, ठीक है, ये हमारी थ्योरम बोलती है कि the maximum and minimum value will only lie on the corner point, ठीक है, ये हमारी एक थ्योरम बोलती है, that is theorem two basically. Theorem one थोड़ा सा इसका ब्रॉडर वर्जन है। क्या बोलता है, क्या रीजन चाहे बाउंडेड हो या अनबाउंडेड हो, ये तो बाउंडेड के लिए बोला ना, बाउंडेड के केस में ऐसा होगा, बट अगर अनबाउंडेड हो तो क्या होगा, कह रहे अनबाउंडेड के केस में क्या होगा, मान लो जैसे आपका ये बन रहा है, एक ये लाइन है और एक लाइन आपकी लेट सपोज ये वाली है, ऐसे वाली, ठीक है। आपका जो कॉमन रीजन आ रहा है वो ये आ रहा है, ठीक है जी, ये आ रहा है। तो कॉमन रीजन कैसा हो गया, कुछ हमारा ऐसा हो गया, ये वाला, ये वाला हो गया। ये जो कॉमन रीजन आ रहा है ना आपका, कह रहा है कि ये कॉमन रीजन के अंदर में भी कुछ कॉर्नर पॉइंट्स है, कौन से वाले हैं, कह रहा है ये देखो ये वाले, यहाँ पे ये लाइन चेंज हो रही है, हाँ सर। अब इधर के आगे में कोई नहीं है, बट हाँ तीन है। कह रहा है कि अगर हम अनबाउंडेड की भी बात करते हैं तो इसमें हो सकता है हमारी मैक्सिमम या मिनिमम आए, दोनों ना आए, हो सकता है मैक्सिमम या मिनिमम आए, दोनों ना आए। इसके अंदर में मैक्सिमम भी आएगी और मिनिमम भी आएगी वैल्यू, मैक्सिमम भी आएगी एंड मिनिमम भी आएगी, अगर आएगी तो दोनों की दोनों वैल्यूज ना हमारी कॉर्नर पॉइंट्स पे होंगी। मैक्सिमम और मिनिमम दोनों हमारे क्या है, ऑप्टिमल सॉल्यूशन कहलाते हैं। ये दोनों की वैल्यूज हमारी क्या होंगी, कॉर्नर पॉइंट पे होने वाली हैं। जबकि हमारा अनबाउंडेड में क्या कह रहे हैं कि ये जो वैल्यूज अगर आई, हो सकता है ना भी आए, हो सकता है, हो सकता है ना भी आए, अगर आई तो वो कहाँ आएंगी, हमारे कॉर्नर पॉइंट, जो ये तीन पॉइंट है ना, एक दो तीन, इसी पर आने वाली हैं। ये हमारी थ्योरम वन बोलती है कि बाउंडेड हो अनबाउंडेड हो, अगर हमारा ऑप्टिमल वैल्यू या ऑप्टिमल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो वो कहाँ करेगा बेटा, हमारा only and only corner point पे होगा, only and only corner point पे होगा। इसी का थोड़ा सा जो डिटेल पार्ट क्या दिया, कह रहा है कि अगर हमारा आर बाउंडेड है, आर अगर मेरा बाउंडेड है, देन हमारा both maximum and minimum value exist करेगी ही करेगी, और वो सिर्फ और सिर्फ कॉर्नर पॉइंट पे एग्जिस्ट करेगी। दोनों वैल्यूज एग्जिस्ट करेंगी ही करेंगी, कहाँ पे एग्जिस्ट करेंगी, सिर्फ और सिर्फ कॉर्नर पॉइंट पे। तो अगर एक लाइन ये बनाई, एक लाइन ऐसे बनाई, तो मैंने बोला लेट सपोज इस बार मेरा ये वाला बाउंडेड रीजन है, ऐसा हो सकता है ये वाला बाउंडेड रीजन है, तो इसके कॉर्नर्स क्या है, ये है, ठीक है ना, ये है। दूसरा कलर से ड्रॉ करते हैं, ये लो, ये इसके कॉर्नर रीजन है। तो ये बोल रहा है कि मैक्सिमम वैल्यू हो या मिनिमम वैल्यू हो, वो एक दो तीन, ए पॉइंट, बी पॉइंट और सी पॉइंट, इन पॉइंट्स पे ही हमारा मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू किसका एग्जिस्ट करेगा, किसका, ऑब्जेक्टिव फंक्शन का एग्जिस्ट करेगा। इस बात को लेते हुए आइए कुछ पर्टिकुलर एलपीपीज दे रहा हूं और उसको आप मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू या उसका ऑब्जेक्टिव फंक्शन का आप ऑप्टिमल वैल्यू या ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकाल के दिखाइए, ठीक है। तो मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू का मतलब क्या है कि हमें ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालना है फॉर गिवन ऑब्जेक्टिव फंक्शन। तो जनरली ऑब्जेक्टिव फंक्शन को हम कैपिटल जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये वाला क्या बन गया हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन। अब इस ऑब्जेक्टिव फंक्शन का आप हमें क्या करने वाले हो, मिनिमम वैल्यू निकाल कर दिखाने वाले हो, that will become the optimal solution और ऑप्टिमल वैल्यू। बात समझ आई, ठीक है। कैसे करेंगे आओ देखते हैं। सो, अपने को यहां पर जो ये पर्टिकुलर लीनियर इनइक्वेशन है और ये वाली लीनियर इनइक्वेशन है, इसको ड्रॉ करना होगा ग्राफ पे, ठीक है। उसके लिए क्या करते हैं, उसके लिए क्या करते हैं भाई, पहला स्टेप, सबसे पहले हम इसके अकॉर्डिंगली जो लेस देन का साइन है इसको चेंज करके इक्वल टू के साइन में कन्वर्ट करेंगे और इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे। कैसे करेंगे, कह रहे हैं एक्स और वाई लो, एक बार एक्स को जीरो करो तो वाई कितना आएगा, एक्स को जीरो किया तो वाई कितना आया, एट बाई टू फोर आ गया। इतना तो कर लोगे है ना। एक बार वाई को जीरो किया तो हमारा वाई को जीरो किया तो हमारा एक्स कितना आया, एट आ गया। तो इसको ग्राफ पे ड्रॉ करो पहले, ठीक है। अच्छा याद रखना इस बात को, हमारा जब भी एलपीपी की प्रॉब्लम आती है तो वो ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट में सॉल्यूशन देता है, ओनली फर्स्ट क्वाड्रेंट में सॉल्यूशन देगा, क्वाड्रेंट में सॉल्यूशन आएगा, ठीक है। मतलब हमारा एक्स और वाई पॉजिटिव है ना, तो एक्स वाई पॉजिटिव कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है ना। एक्स ग्रेटर देन और वाई ग्रेटर देन जीरो कहाँ होता है, सिर्फ इस रीजन में होता है। तो ये वाला एरिया जो होता है इसको फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलते हैं। This is second, this is third and this is fourth. तो हमारा आंसर हमेशा इसमें आएगा, इसको याद रखना, ठीक है। एक नंबर का क्वेश्चन बता रहा हूं, अगर एमसीक्यू देगा तो ये दे सकता है, ठीक है। क्लियर है भाई? चलो सो अब इसको ड्रॉ करते हैं।
एक्स जीरो, ठीक है, एक्स जीरो और वाई फोर, मतलब कहाँ हो गया point, one two three four, तो ये वाला पॉइंट हो गया हमारा एक्स जीरो वाई फोर, ये तो ड्रॉ करना आता है। X eight Y zero, one two three four five six seven eight, तो ये वाला पॉइंट हो गया एट जीरो। क्या करेंगे, इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है, स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दिया। ये लाइन बन गई हमारी x plus two y is equal to eight. Same तरीके से अगली बनाओ, three x plus two y is equal to eighteen, draw करेंगे इसको, ड्रॉ करेंगे, एक बार x को जीरो, y कितना है एक्स जीरो, तो y आ गया नाइन। एक बार y को जीरो डालेंगे तो x कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो six zero, one two three four five six, तो ये आ गया सिक्स जीरो। और यहाँ पे आया zero nine, one two three four five six seven eight nine, ये पॉइंट आ गया जीरो नाइन, ठीक है। यस, जीरो नाइन और सिक्स जीरो पॉइंट है। खुद से भी कर सकते हो भाई, बहुत सिंपल है। इसको ड्रॉ कर लेने का है, ठीक है। ये हो गया हमारा एक। अब दोनों में क्या साइन है भाई, लेस देन इक्वल टू का साइन है। तो लेस देन इक्वल टू का साइन है मतलब कि अगर मैं x और y की वैल्यू जीरो जीरो डालता हूँ तो zero plus zero is less than eight आ रहा है, है ना। अगर मैं x y दोनों की वैल्यू जीरो जीरो डालता हूँ, ऐसे ही करते थे हम चेक करने के लिए, तो इन दोनों की value zero plus zero less than equal to eight आ रहा है, दिस इज ट्रू। तो इसका मतलब क्या है कि ये वाला ग्राफ टूवर्ड्स जीरो होगा, टूवर्ड्स जीरो होगा, है ना, ठीक है। और साथ में सेम तरीके से ये भी चेक करोगे तो ये वाला भी जो आने वाला है ये भी टूवर्ड्स जीरो आने वाला है। तो कॉमन रीजन क्या होगा इसका, देखो अगर हम कॉमन रीजन इसका ये येलो वाला पार्ट आ रहा है और दूसरे वाले का हमारा ब्लू वाला पार्ट ये आ रहा है, ठीक है, यस। साथ साथ में हमें बोला गया x greater than zero y greater than zero, तो मतलब यहाँ पे ये तो श्योरिटी है कि ये हमारी लाइन होती है x ग्रेटर देन जीरो की और ये लाइन होती है हमारी y ग्रेटर देन जीरो की, ठीक है ना। तो हमारा रीजन इधर में तो ये बाउंड्री फिक्स है, कॉमन रीजन यहाँ से क्या आ रहा है, ये आ रहा है लाइन और ये आ रहा है, है ना। देखो ब्लू वाला भी इसमें आ रहा है और येलो वाला भी, इस रीजन में ब्लू नहीं आ रहा और इस रीजन में येलो नहीं आ रहा, तो कॉमन रीजन ये वाला आ रहा है, है ना। इसको ऐसे शेड कर लेंगे। ये करना है एग्जाम के अंदर में आएगा, पेंसिल एकदम लाइट वाली लेकर चलना, थोड़ी सी मोटी जो शार्प ज़्यादा ना हो, उससे शेड कर लेना, ठीक है भाई। पेंसिल से करना, ग्राफ पेपर मिलेगा बहुत बढ़िया रहेगा, ग्राफ पे बहुत अच्छे से ड्रॉ होगा। मेरे पास अभी ग्राफ पेपर नहीं है यहाँ, ग्राफ पेपर में और बहुत प्यारा ड्रॉ होता, ठीक है भाई। तो इस प्रकार से आपका हो जाएगा। अब हमें कुछ कुछ पॉइंट्स तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहे हैं, जैसे ये वाला पॉइंट हमें दिख रहा है जीरो फोर है, ये वाला पॉइंट हमें दिख रहा है सिक्स जीरो है, ये हमें पता है ये जीरो जीरो है, ये वाला पॉइंट नहीं पता ये क्या है।
ये हम निकाल सकते हैं। कैसे? कह रहे सर यहाँ पे दोनों लाइनें मिल रही हैं। कौन सी दोनों लाइनें? ये वाली लाइनें। तो x plus two y is equal to eight और three x plus two y is equal to eighteen हमारी कहाँ मिल रही है? इस पॉइंट में मिल रही है। तो ये पॉइंट की वैल्यू मिल जाएंगी। कैसे करेंगे सॉल्व? कह रहे सर सब्ट्रैक्ट कर दो दोनों को। सब्ट्रैक्ट कर दिया मैंने, तो x में से थ्री एक्स गया, माइनस टू एक्स बचा, टू वाई में से टू वाई गया, जीरो बचा, एट में से एटीन गया, माइनस टेन बचा। तो x की वैल्यू कितनी आ गई है? फाइव आ गई है। अब एक में डाल देते हैं, ऊपर वाले में डाल दिया तो five plus two y is equal to eight आ गया। सही है ना? ठीक है भाई, यही आई है। इसमें भी डालता तो कितना होता? फिफ्टीन एटी, हाँ ठीक बन रहा है। तो y की वैल्यू थ्री बाई टू आ रही है। तो ये पॉइंट कितना बन गया बेटा? ये पॉइंट बन गया मेरा फाइव कॉमा थ्री बाई टू। सही है। सो इस तरीके से पॉइंट्स को डालना है। अब हमें क्या करने के लिए बोला गया है? हमें इसको मिनिमाइज करने के लिए बोला गया है। तो हम क्या करेंगे, ध्यान से सुनना, इसकी जरूरत नहीं है, इसको हटा दूं, ये तो बस निकालने के लिए था, यहाँ पे काम करते हैं। ठीक है, हमें क्या करना है, z equals to minus three x plus four y को मिनिमाइज करना है। तो मैंने क्या बोला, हमारी थ्योरम बोलती है कि जो ये कॉर्नर पॉइंट है zero four zero zero six zero और five comma three by two of the feasible region, इसी पॉइंट्स पे ही मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू आएंगी। तो मिनिमम वैल्यू जो जीरो चार हमारा आ, कौन सा है, five comma three by two, zero zero और हमारा सिक्स जीरो है, उनमें से जो मिनिमम होगा वो मिनिमम है, जो मैक्सिमम होगा वो मैक्सिमम है। तो x की वैल्यू यहाँ पे जीरो है और y की वैल्यू चार है, तो x की वैल्यू जीरो डालेंगे तो माइनस थ्री इंटू जीरो हो गया, ठीक है भाई, और y की वैल्यू फोर इंटू जीरो हो गया। ठीक है, ओके, क्लियर है भाई। कुछ मैंने उल्टा सीधा तो नहीं कर दिया ना, चेक कर लो भाई, हो सकता है उल्टा सीधा कर दिया हो, कुछ पता नहीं चलता है आज की दुनिया में कहाँ उल्टा कहाँ सीधा हो जाता है। ठीक है, कोई बात नहीं, सही लग रहा है। तो y की value four plus into four, this is equal to कितना हो गया भाई, this is equal to sixteen आ गया। ठीक है, तो पहले वाला क्या आया, सिक्सटीन आ गया। दूसरा करते हैं, तो x की वैल्यू हमारी कितनी है भाई, फाइव है, y की वैल्यू कितनी है भाई, फोर थ्री बाई टू है, तो यहाँ से गया two, two into three six और यहाँ से फिफ्टीन, तो ये आ गया हमारा minus three into five eleven, minus fifteen plus में सिक्स, माइनस फिफ्टीन प्लस में six, that is equal to minus of nine आ गया। ठीक है जी, यहाँ से माइनस नाइन आ रहा है। जीरो जीरो पे देखो, जीरो जीरो पे हमारा यहाँ पे minus three into zero plus में four into zero, this equal to zero आ जाएगा। सिक्स जीरो पे देखते हैं, minus three into six plus में फोर इंटू जीरो, तो this is equal to minus eighteen. तो हमारा z की मिनिमम वैल्यू कितनी दिख रही है भाई, इस वाले पॉइंट पे दिख रही है, which is coming up for minus eighteen. Z की मिनिमम वैल्यू यहाँ पे आ रही है माइनस एटीन, ऊपर वाले पे कितनी आ रही थी, यहाँ पे माइनस नाइन आ रही थी, यहाँ वाले पे तो पॉजिटिव आ रहा है, यहाँ वाले पे तो पॉजिटिव आ रहा है, तो वैल्यू मिनिमम कहाँ आ रही है, z की माइनस एटीन आ रही है। सो आपका उत्तर क्या हो गया बेटा, माइनस एटीन हो गया। सही है, क्लियर है भाई, कोई दुविधा कोई परेशानी तो नहीं है? यस सर, एकदम सही, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपको क्वेश्चन का उत्तर निकालना है, I hope कर लेंगे। चलो अगला क्वेश्चन करके दिखाइए हमें। बच्चे मेरे से ना एक क्वेश्चन था पिछले वाला, इसमें गड़बड़ हो गई यार, मेरे को याद था कि यार वैल्यू तो आंसर में कुछ और आना चाहिए था, यहाँ कुछ और आ रहा है। तो मैं गया चेक करने, फिर मैंने देखा कि मैंने गड़बड़ क्या करी है। यहाँ पे वैल्यू ले रखी है इक्वेशन में ये ट्वेल्व, ठीक है, मेरा आंसर आया है एटीन लेकर, मतलब मैंने यहाँ पे इसको जब कॉपी पेस्ट मारना था मैंने ट्वेल्व की जगह एटीन ले लिया। तो मैं क्वेश्चन को चेंज कर रहा हूँ अभी के अकॉर्डिंगली एटीन लेकर मैंने सॉल्व किया, तो आप मान लो कि यहाँ पर ट्वेल्व की जगह एटीन है, आप ट्वेल्व लेकर आंसर निकाल लो। सर का काम क्या है, आपको समझाना मेथड क्या है। अब ये सिली मिस्टेक को आपको अवॉइड करना है, याद रखना, ठीक है। सो यहाँ पे आपको मैंने अच्छी सीख भी दे दी कि सारा का सारा मेहनत एक छोटे से नंबर को कॉपी पेस्ट करने की वजह से आंसर को गलत माना जाएगा और आप गलत कर दोगे। अगर कोई टीचर बड़ा दयालु हुआ तो आपका आधा एक नंबर काटेगा, बचे हुए नंबर आपको दे देगा, बट अगर टीचर जो आपका खड़ूस निकला तो वो ये अट्ठारह की जगह जो बारह की जगह आपने जो अट्ठारह लिखा ना उसमें नंबर नहीं देगा, उसको ध्यान रखना। अभी के अकॉर्डिंगली मैंने आपको सॉल्व करके दिखा दिया, सब कुछ हो चुका है, आप सीख गए हो। आप अठारह की जगह पे बारह लेके खुद से सॉल्व करो, आंसर मुझे बताना क्या आएगा, ठीक है। यस, मेथड सही है, सब कुछ सही है, स्टेप्स सही है, एकदम क्लियर है, बट वो नंबर बारह की जगह अठारह कॉपी किया हुआ था, तो ध्यान रखना इस बात का। अब इसी प्रकार से एक बार क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, कह रहा है x plus y is less than fifty, three x plus y is less than equal to ninety, x is greater than equal to zero and y is greater than equal to zero. ये हमें दी हुई है लीनियर इनइक्वालिटी और हमें मैक्सिमाइज करना है z equals to four x plus y को। क्या करना है, मैक्सिमाइज। तो मतलब इसका जो भी कॉर्नर पॉइंट आएगा, वर्टेक्स आएगा, उस पर चेक करनी है इसकी वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, बस इतना काम करना है। तो करते हैं चलो, ठीक है। सो इसको करने के लिए अपने को इस इक्वेशन को पहले ड्रॉ करना होगा। तो यहाँ पे x और y को एक बार x को जीरो रखेंगे y fifty आया, y को जीरो रखेंगे तो x fifty आया। ये अपन ने पहले ड्रॉ कर दिया, ठीक है, यस कर दिया भाई। फिफ्टी जीरो कहीं मान लो यहाँ पर है, जीरो फिफ्टी कहीं मान लो यहाँ पर है। इसको अपन ज्वाइन कराएंगे स्ट्रेट लाइन से तो ये बनकर आएगा।
ठीक है ना, ये बनकर आएगा। अब सेम इसके अंदर में करने वाले हैं, three x plus y equals to ninety पे, यहाँ पर x, यहाँ पर y। एक बार x को जीरो डालेंगे y ninety आएगा, y को जीरो डालेंगे x हमारा थर्टी आएगा। तो थर्टी जीरो कहीं यहाँ पर बनेगा लगभग, है ना, ये तो हम करना जानते हैं। और जीरो नाइन्टी थोड़ा ऊपर आ जाएगा बेटा, यहाँ पर कहीं आ जाएगा, जीरो नाइन्टी कहीं यहाँ पर आ जाएगा, है ना, तो कहीं पर यहाँ पर आ जाएगा। इसको भी ऐसे ही ड्रॉ कर दो, ठीक है, ज्वाइन कर दो ऐसे। ये ये काम करना तो बचपन से आता है हमें, है ना, सीखा हुआ है, वेरी गुड। तो ये कुछ ऐसी लाइन आएगी, थोड़ा सा कर्व अजीब सा बना बट ऐसे ही आएगा। अब लेस देन इक्वल टू का साइन दिया हुआ है, तो मतलब हम क्या करने वाले हैं, यहां पर इसमें x और y को जीरो जीरो डालेंगे और देखेंगे क्या ये ट्रू है। हाँ sir, zero is less than equal to fifty, तो मतलब पहली इक्वेशन जो ये वाली है ये टुवर्ड्स द ओरिजिन होने वाली है, टुवर्ड्स द ओरिजिन होने वाली है, ये काम करते थे, ठीक है। फिर सेम काम इसमें करने वाले हैं, एक्स वाई को दोनों को जीरो जीरो डालेंगे तो zero plus zero is less than equal to ninety आ गया। तो इसका मतलब क्या है, zero is less than equal to ninety आ गया। तो यहाँ पे भी ये वाली जो इक्वेशन है ये भी टुवर्ड्स द ओरिजिन होने वाली है। तो अब हमारा कॉमन रीजन क्या है भाई, देखो ध्यान से, हमारा कॉमन रीजन क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है, है ना, जहां पे येलो और ब्लू लाइन दोनों अवेलेबल है, ये वाला रीजन है। इसको अपन क्या करेंगे भाई, शेड कर देंगे अच्छे से, इसको शेड कर दो, ये अपना हो गया, क्लियर है, ये अपना शेडेड रीजन आ गया, ठीक है ना। ये अपना शेडेड रीजन जो है, जो हमें चाहिए फिजिबल रीजन आ रहा है, बाउंडेड है, बाउंडेड है तो बाउंडेड रीजन हमारा ये फिजिबल है। ओके यस, किसी भी दो पॉइंट को पिक करोगे तो हमारा आएगा। अब इसमें ये वाला पॉइंट हमें थर्टी जीरो दे रखा है, ये जीरो फिफ्टी दे रखा है, ये पता है हमें जीरो जीरो होगा। ये पॉइंट निकालने के लिए <laughs> थोड़ा सा ये ऊपर नीचे हो गया, ठीक है। ये वाली जो लाइन आएगी और जो ये वाली लाइन आएगी वो ये हमें यहाँ वाला पॉइंट दे जाएगा, ठीक है। यहाँ वाला जो पॉइंट आएगा वो हमें कहाँ से मिलेगा, इन दोनों लाइन के क्रॉस सेक्शन से। तो क्रॉस सेक्शन कौन लाइन होगा, इन दोनों लाइन का, ये बनाने का है। करो सॉल्व, क्या आ रहा है, तो अपन देखते हैं यहाँ पर, अगर मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो minus two x is equal to minus forty हो जाएगा, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी। मैंने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो वाई से वाई कैंसिल, एक्स माइनस से थ्री एक्स गया माइनस टू एक्स और फिफ्टी में से नाइन्टी गया माइनस फोर्टी, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी, इसको मैंने पुट कर दिया यहाँ पर तो वाई की वैल्यू थर्टी आ गई, ठीक है ना। तो ये पॉइंट क्या बन गया बेटा, ट्वेंटी थर्टी बन गया है, ट्वेंटी थर्टी बन गया है, सही है। ये पॉइंट क्या बन गया, ट्वेंटी थर्टी बन गया है। अब जितने भी पॉइंट है सब पे सॉल्व कर लेते हैं वैल्यूज। जीरो फिफ्टी है वैल्यू एक्स और वाई की, ठीक है, और क्या है हमारा यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है, और क्या है थर्टी ज़ीरो है, और क्या है ट्वेंटी थर्टी है। इन सब पे देखते हैं मैक्सिमम वैल्यू कहाँ आ रही है। ज़ीरो डाला एक्स की वैल्यू फोर इंटू ज़ीरो, वाई की वैल्यू फिफ्टी डाली तो ये हो गया हमारा फिफ्टी के बराबर, ठीक है। फिर ज़ीरो ज़ीरो डालेंगे तो ये ज़ीरो प्लस ज़ीरो हमारा ज़ीरो ही आ जाएगा। यहाँ पर x की वैल्यू थर्टी आई है, y की वैल्यू ज़ीरो आएगी है, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। This is अभी तक मेरा सबसे हाईएस्ट है। अगले में देखते हैं, x की वैल्यू ट्वेंटी डालेंगे और y की वैल्यू थर्टी डालेंगे तो हमारा आएगा four into twenty one twenty plus यहाँ पे थर्टी, ये आ गया वन फिफ्टी। ओके, यहाँ वन फिफ्टी आ गया है, sorry four into twenty is one hundred, गलत कर दिया यार, कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही है। एट्टी प्लस थर्टी आ गया है, दिस इज हंड्रेड एंड टेन। सही है भाई, क्लियर है। तो हमें क्या दिख रहा है, मैक्सिमम वैल्यू कहाँ आपको आ, आ रही है, मैक्सिमम वैल्यू आ रही है हमारी इस पॉइंट पे। यस, मैक्सिमम वैल्यू कहाँ आ रही है हमारी, इस पॉइंट पे आ रही है। तो ये लाइन कुछ ऐसे जा रही थी, मैक्सिमम वैल्यू हमारी यहाँ आ रही है। तो फॉर z की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आई है भाई हमारी, यहाँ पर आ रही है, ठीक है। Z is maximum at x equals to thirty, y is equal to zero पे। तो इस तरीके से आपको ड्रॉ करना है और चेक करना है कि कहाँ पे आ रही है। जोन सा भी आ रहा है उसको मतलब थोड़ा सा ध्यान से देखना कि ऐसा ना हो कि कोई गलती कर दो, कॉपी पेस्ट करने में कोई गलती मत कर देना, बहुत जरूरी है ये चीज़ों को चेक करना। यस, हर बार ऐसा नहीं होगा कि अपना कोई भी पॉइंट जो है कहाँ का आ रहा है पता नहीं चलेगा, तो इसीलिए हर बार चेक करना जरूरी है। ठीक है भाई, चलें आगे। ओके, आगे देखते हैं। कह रहा है अब इसको मिनिमाइज भी करना है, मैक्सिमाइज भी करना है, ध्यान से करेंगे इसको, करके दिखाओ। चलो अब क्वेश्चन नंबर फाइव को करके दिखाइए फटाफट से। क्या कह रहा है, मिनिमाइज भी करना है और मैक्सिमाइज भी करना है, मतलब हमें दोनों वैल्यू निकालनी है of this particular function. Function क्या है भाई हमारा, z equals to three x plus nine y, ठीक है। हमारे पास में कॉन्स्टेंट्स क्या दे रखे हैं, x plus y greater than equal to ten वाले, x plus three y less than equal to sixty वाले, और x की वैल्यू साथ में बोला गया है लेस देन y है। याद रखना यहाँ पे ये एक एक्स्ट्रा चीज़ दे दी है, और बोला गया है कांस्टेंट ये वाले, और कांस्टेंट बोला गया है ये वाले, ठीक है ना। यस, तो अब हमें क्या करने का है, इनको ड्रॉ करने का है। यस, अब x plus y is greater than equal to ten, तो यहाँ से अब मोटा मोटा देखो अपना फटाफट से कर रहा हूं मैं, आप कर सकते हैं खुद से। मेरे को पता है कि इसकी लाइन ये बनने वाली है, ठीक है, ये आप खुद से कर सकते हैं, ये खुद से कर सकते हैं। देखो ठीक है, थोड़ा सा और अच्छे से बनाते हैं।
ये बनेगी हमारी लाइन पहले वाली, x plus y equals to ten वाली। सेम अगली बनाते हैं, यहाँ पे हमारी x की वैल्यू सिक्सटी कहीं आएगी, बहुत आगे आने वाली है तो मान लो यहाँ कहीं आती है, ठीक है, और यहाँ पे आएगी ट्वेंटी, ओहो ये भी बहुत ऊपर आएगी, तो यहाँ पे मान लो कहीं आएगी ट्वेंटी ज़ीरो ट्वेंटी, ठीक है, तो ये कुछ यहाँ पे ज्वाइन करेगा पॉइंट, ठीक है, थोड़ा सा साफ, तो ये इससे भी थोड़ा सा अजीब अलग होगा, वो लाइन थोड़ी और बेंड होएगी, बट मोटा मोटा मैंने बना दिया, ऐसा ही कुछ आएगा। ओके सही है। अब x less than equal to y के लिए हमें कौन सी लाइन बनानी होगी? यहाँ तक तो सिंपल था, इसके लिए x equal to y वाली लाइन, वो लाइन पता है बचपन में पढ़ी है हमने, ऐसी लाइन दिखती है ये x equal to y वाली, ये x equal to y की लाइन है, ठीक है। ये हमारी लाइन कौन सी है भाई, x plus three y less than equal to sixty की जो लाइन है, ये वाली लाइन, ठीक है। अब कहाँ पे कौन सा रीजन शेडेड किसके अकॉर्डिंग लिया देखते हैं। चलो यहाँ पे कौन सा रीजन किसके लिए शेडेड है। अब यहाँ पे मैं जीरो जीरो डालूंगा, greater than equal to ten, क्या ये ट्रू है? क्या zero greater than equal to ten है? नो सर, फॉल्स है। तो मतलब इस वाली लाइन के इधर वाली चीज नहीं होगी, फॉल्स है वो उधर में जाएगा। तो मतलब इसका जो शेडेड रीजन आने वाला है that will be this area, ठीक है ना, इस वाले का इधर में आएगा, ध्यान रखना। ओके, हम कॉमन बना रहे हैं, बाकी कुछ नहीं कर रहे। अब जो x plus three y less than equal to sixty के अंदर में अगर मैं यहाँ पे जीरो जीरो डालता हूँ तो क्या ये ट्रू आ रहा है? हाँ सर, तो zero is less than sixty, तो मतलब इस वाली लाइन का जो एरिया आएगा वो इस तरफ का आएगा, इस तरफ का आएगा, तो that is इधर वाला एरिया आएगा इस वाली लाइन में। ओके ठीक है, इस वाली में इधर था। अब इस वाली लाइन का चेक करना है, कौन सी, ये वाली लाइन का। तो यहाँ पे मैं जीरो जीरो नहीं डाल सकता because वो तो इक्वल टू में आ जाएगा क्योंकि ये जीरो जीरो को क्रॉस कर रहा है। तो इसके लिए आप कोई और पॉइंट चूज कर लो, जैसे मैं चूज करता हूं इस वाले के लिए यहाँ पे कोई पॉइंट, जैसे टेन जीरो चूज कर लिया, ठीक है, ये पड़ा है ना, या तो ये टेन जीरो की तरफ होगा या इसके अपोजिट। तो मैंने चूज कर लिया यहाँ पर x less than equal to y में x की वैल्यू टेन डाली, y की वैल्यू y की वैल्यू जीरो डाली। क्या ये ट्रू है? नहीं सर, फॉल्स है। Ten is not less than equal to false, तो मतलब ये इस तरफ में नहीं होना चाहिए, किधर में होना चाहिए? अपोजिट साइड में, ठीक है ना, इधर में। तो तीनों तरफ एरो कहाँ दिख रहे हैं? यहां भी दिख रहे हैं, यहां भी दिख रहा है और यहां भी दिख रहा है। तीनों टाइप के एरो, यहां वाले भी, यहां वाले भी और यहां वाले भी। कहां दिख रहा है? इस एरिया में दिख रहा है। यस, और बोला क्या गया है? एक्स और वाई ग्रेटर देन जीरो, तो मतलब एक्स और वाई सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। तो हमारा कौन सा आ रही तीनों लाइंस? यहाँ आ रही है, है ना, यहाँ आ रही है, इस वाले एरिया में आ रही है, इसमें आ रहा है। This is our feasible region, जो पिंक वाला पकड़ा हमने। और मोटा कर दूं, ठीक है, ब्रश की तरह इसको पेंट कर देंगे ना, तो ये अपने को ड्रॉ करने का ऐसे, यस कर देंगे draw. This is our feasible region, clear है?
ठीक है भाई, सही है, कोई दुविधा कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं सर, वेरी गुड। तो ये हमारा आंसर हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या क्या पॉइंट्स पता है? ये वाला पॉइंट पता है हमें, ये वाला पॉइंट पता है। क्या है भाई ये पॉइंट? ये पॉइंट है हमारा zero ten, yes this is our zero ten. ये पॉइंट पता है क्या है हमारा जीरो ट्वेंटी। ये दोनों पॉइंट हमें नहीं पता है, ये निकालने पड़ेंगे। ये कैसे निकालेंगे सर? ये लाइन आ रही है x इक्वल्स टू वाई और ये लाइन आ रही है हमारी ये वाली x plus y equals to ten. इनको सॉल्व करके ये वाला पॉइंट मिल जाएगा, है ना। तो दोनों को पुट करें, x और y को दोनों इक्वल, तो x प्लस x हमारा टेन हो गया, तो इसका मतलब क्या हो गया, टू एक्स मेरा टेन आ गया, दैट मीन्स x मेरा फाइव आ गया। X y है तो मतलब y भी मेरा फाइव आएगा। तो ये पॉइंट क्या बन गया बेटा मेरा, फाइव फाइव बन गया, सही है। सेम ऊपर वाला पॉइंट निकालते हैं। ऊपर वाले पॉइंट के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, इसके लिए मेरे को इस वाली इक्वेशन कौन सी है, ये वाली लाइन है, है ना, ये लाइन है, that is x plus three y is equal to sixty को सॉल्व करना होगा x इक्वल टू वाई के साथ। तो x और y को इक्वल डालते हैं, तो x plus three x is equal to sixty, four x is equal to sixty, तो x की वैल्यू फिफ्टीन आ गई। X भी फिफ्टीन होगा, अगर इसमें डालूंगा तो मतलब y भी फिफ्टीन आएगा। तो ये पॉइंट क्या आ गया बेटा, फिफ्टीन फिफ्टीन आ गया। तो मेरे को हमारा जो फीजिबल रीजन आ रहा है उसके वर्टेक्स क्या मिले हैं, उसके वर्टेक्स मिले हैं जीरो टेन, जीरो ट्वेंटी, हमें मिला है फाइव और फाइव एंड फिफ्टीन एंड फिफ्टीन। तो मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू कहाँ एग्जिस्ट करने के लिए मुझे इसको बस पुट करना है, पता चल जाएगा कहाँ आ रही है। जीरो टेन को पुट किया, three into zero plus nine into ten, है ना। एक्स ये है और वाई ये वाला, एक्स पहले वाला वाई बाद वाला, तो कितना हो गया, ये हो गया हमारा नाइन्टी के बराबर। पहले में नाइन्टी आ रही है वैल्यू, ओके, पहले में क्या आ रही है, नाइन्टी आ रही है। दूसरे में x की वैल्यू जीरो डालेंगे, y की वैल्यू ट्वेंटी डालेंगे, तो कितनी आ रही है वैल्यू, वन एट्टी आ रही है। दूसरे वाले में कितनी आ रही है, वन एट्टी आ रही है। तीसरे में डालेंगे x की वैल्यू फाइव, y की वैल्यू फाइव, तो ये होगा three into five fifteen, fifteen plus में फोर्टी फाइव इज सिक्सटी, तो यहाँ पे सिक्सटी आ रही है, ठीक है। यहाँ पे डालेंगे फिफ्टीन, तो थ्री इंटू फिफ्टीन प्लस में nine into fifteen, this is equal to forty five plus में वन थर्टी फाइव, जीरो एट और वन, वन एट्टी आ रहा है। तो हमने देखा मिनिमम वैल्यू कहाँ आ रही है, मिनिमम वैल्यू आ रही है ये वाली, यस, ये सिक्सटी है, नाइन्टी है, वन एट्टी है, तो मिनिमम वैल्यू इस पे आ रही है, ठीक है। So minimum is z और equal to three x plus nine y की मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है? Minimum is sixty at x equals to five y equals to five, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू कहाँ आ रही है बताओ? मैक्सिमम वैल्यू यहाँ आ रही है वन एट्टी और यहाँ भी आ रही है, दो जगह पर आ रही है। तो मैक्सिमम z कितना आ रहा है? वन एट्टी आ रहा है एट एक्स वाई कहाँ कहाँ पे? जीरो ट्वेंटी एंड फिफ्टीन फिफ्टीन, दो पॉइंट पे आ रहा है। जब भी ध्यान से सुनना, जब भी दो पॉइंट पे आ रहा है आपकी सेम दो कॉर्नर पॉइंट पे अगर आपकी सेम वैल्यूज आ रही हैं मैक्सिमम, तो इसका मतलब क्या है कि इनसे ज्वाइन होने वाली जो ये लाइन है ना बेटा, इस पूरी लाइन पर, इस पूरी लाइन पर हमें z जो है मैक्सिमम मिलने वाला है। इस पूरी लाइन पर z जो है वो हमें मैक्सिमम मिलने वाला है, याद रखना ये चीज बता रहा हूं। अगर आपको कॉर्नर पॉइंट में एक से ज्यादा पॉइंट में सेम वैल्यू मिल रही हो z की, चाहे वो मैक्सिमम हो या मिनिमम हो, तो अगर मैक्सिमम है जैसे इस वाले केस में, तो उन दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन होगी उस पूरी लाइन पर आपको z maximum आएगा। तो मतलब हर एक पॉइंट पर आपको z की 180 मैक्सिमम वैल्यू मिलने वाली है। सेम अगर मान लो मिनिमम होता, मिनिमम जैसे यहाँ फाइव फाइव पे आया तो मान लो और किसी पॉइंट पे भी आता, तो उन दो पॉइंट से जोड़ने वाली जो भी लाइन है उस सब पे वैल्यू मैक्सिमम, मिनिमम आने वाली थी, ठीक है। सो मैक्सिमम कितने सॉल्यूशंस हैं इसके? इनफाइनाइट, because इस लाइन पे कितने पॉइंट हो सकते हैं? इनफाइनाइट। तो मैक्सिमम इनफाइनाइट पोजीशन पर z की मैक्सिमम वैल्यू 180 है और मिनिमम वैल्यू ओनली एक पॉइंट पर है, दैट इज फाइव फाइव पर, दैट इज कितना भाई? 60, ठीक है। याद रहेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको याद रखने का है। और क्वेश्चन कैसा आएगा देखो, यहाँ पे बोला कि z equals to three x plus two y को हमें क्या करना है भाई? मिनिमाइज करना है। हमें क्या क्या दी हुई है? X plus y is greater than equal to eight and three x plus five y is less than equal to fifteen. बोला क्या क्या गया है? X जो है वो greater than equal to zero है, y जो है वो मेरा greater than equal to zero है। ड्रॉ करेंगे इसको, करो भाई ड्रॉ। X zero y eight आ गया, ठीक है। X zero आएगा तो y कितना आ गया? एट आ गया। Y zero आएगा तो x कितना आ गया? एट आ गया। तो कुछ हमारी लाइन ये ऐसे बनने वाली है, ठीक है। पहली यहां पर x zero आ गया तो y मेरा थ्री आएगा, तो हमारा यहाँ पर x zero y three कहीं यहाँ पे आएगी, जीरो थ्री। Y zero आ गया, x मेरा फाइव आएगा, फाइव जीरो। तो ये दूसरी लाइन मेरी कुछ ऐसे बनने वाली है, ठीक है ना। यहाँ से ये हमारी लाइनें बनने वाली हैं, ठीक है। Yes, this line is x plus y equals to eight. ये तो आप कर सकते हैं सॉल्व, इतना तो हमने सीखा हुआ है खुद से, ठीक है। यस, हमारा रीजन कौन सा होगा? सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट। वो कैसे पता चला? क्योंकि x और y दोनों greater than equal to zero दिया। अब शेड किधर करेंगे रीजन को? यहाँ पे बोला है कि x plus y greater than equal to zero, तो अगर x को भी जीरो डालें y को भी जीरो डालें, क्या ये चीज ट्रू आ रही है? No sir, zero is not greater than eight. तो मतलब इस वाली लाइन के अंदर में, इस वाली लाइन के अंदर बोल रहा है किधर को जाने का है, अपना अपोजिट टू ओरिजिन। ओरिजिन ये है ना, ये फॉल्स आ गया, फॉल्स जब आता है तो हम क्या बोलते हैं, ये अपोजिट टू ओरिजिन जाएगा, तो ये वाला एरिया हो गया, ठीक है। यस, इस वाली लाइन में क्या कह रहा है, इस लाइन में अगर मैं जीरो जीरो डालूं तो zero plus zero is less than equal to fifteen, तो zero is less than fifteen, क्या ये ट्रू है? यस सर ट्रू है। तो अगर ट्रू है तो क्या बोलते हैं हम, टुवर्ड्स द ओरिजिन आएगा, ऐसे ही पढ़ा हमने, यस, तो टुवर्ड्स द ओरिजिन मतलब ये वाला एरिया हो गया। अब इस रीजन को देखो तो हमारा, हमारा रीजन कौन सा कॉमन रीजन, एक ये वाला पार्ट है और यहाँ पे ये वाला पार्ट आ रहा है, ये हमारा आ रहा है। क्या ये फीजिबल रीजन है? नो सर, ये फीजिबल रीजन ही नहीं है। अगर मैं यहाँ पे एक पॉइंट डालूं, यहाँ पे पॉइंट डालूं, इनको ज्वाइन करूं, तो ये एरिया ऐसा है जो कि कॉमन रीजन में कवर नहीं हो रहा। अगर कॉमन रीजन में कवर नहीं हो रहा पॉइंट ज्वाइन करने पर, तो ये हमारा रीजन क्या कहलाता है, non feasible region, non feasible region. और हमने क्या बोला है, नॉन फीजिबल रीजन पे हम नहीं बता सकते हैं कि हमारा जो फंक्शन है वो क्या है भाई, मैक्सिमम है या मिनिमम है, हम नहीं बता सकते हैं। As region is non feasible, therefore we cannot tell the function is maximum or minimum for the given constants, for the given constants, ठीक है ना। यस, मतलब जहां पे greater than less than equal to का साइन यूज होता है वो वाले पर्टिकुलर हमारे क्या बन जाते हैं, कॉन्स्टेंट्स बन जाते हैं। तो ये पॉसिबल नहीं है। डिफरेंट सिनेरियोज देख लिए। अब हमारा प्रैक्टिकल रियल लाइफ जो क्वेश्चन बनता है उसको कैसे सॉल्व करना होगा by using the particular method, उसको देखते हैं। अच्छा, अभी मैं आपको सिर्फ बाउंडेड रीजन वाला बता रहा हूँ, अनबाउंडेड रीजन को कैसे सॉल्व करते हैं वो मैं आपको इसके बाद बताऊंगा, ठीक है। ये वाले सारे जितने मेथड है उसको बोलते हैं कॉर्नर पॉइंट मेथड, ठीक है। कॉर्नर पॉइंट मेथड सीख रहे हैं हम यहाँ पे। इसके बाद मैं आपको एक और मेथड सिखाऊंगा जिसका नाम है iso profit and iso cost method, ठीक है भाई। यस, सो इसी मेथड का यूज करते हुए अब हम प्रॉपर यहाँ से गिवन इंफॉर्मेशन से एलपीपी भी फॉर्म करेंगे और एलपीपी फॉर्म करने के बाद में हम उसको क्या करेंगे भाई, ग्राफिकल मेथड से सॉल्व करेंगे फॉर द गिवन सिनेरियो। ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, एग्जाम में ये आएगा इस टाइप का क्वेश्चन। क्या कह रहा है देखो, a manufacturer produces nuts and bolts. अच्छा जी, it takes 1 hour of work for on machine A and 3 hours on machine B to produce a package of nuts. It takes 3 hours on machine A and 1 hour on machine B to produce a package of bolts. ठीक है, तो नट्स के बारे में बता दिया कि ए ये टाइम लेता है ए पे और बी पे, बोल्ट के बारे में बता दिया, ठीक है। कह रहा है अगर वो प्रॉफिट कमाता है 17.5 पर package on nuts and 7 rupees per package on bolts, how many packets of each should be produced each day to maximize his profit? Maximize क्या करना, प्रॉफिट।
तो प्रॉफिट नट्स पे कितना है बेटा? नट्स पे प्रॉफिट है 17.5 पर पैकेज, पर पैकेज पे। हमारा बोल्ट पे कितना है बेटा? बोल्ट पर है अपना सेवन रुपीज पर पैकेज, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है, अपने को ये प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है। तो मान लेते हैं एक दिन में एक्स नट बनाता है, वाई बोल्ट बनाता है, तो हमारा 17.5x प्रॉफिट इस पे हो जाएगा और 7y प्रॉफिट बोल्ट पे हो जाएगा। तो ये इन दोनों का एडिशन को हमें मैक्सिमाइज करना है। तो ये जो हमें देगा ना z देगा, ये हमारी बनेगी क्या जी, ऑब्जेक्टिव फंक्शन। यस, क्लियर है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनेगा। क्लियर है भाई, सही है, कर लोगे ये बात। अब उसके बाद में नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो यहां पर कह रहा है कि अब ऊपर हमारे पास में दो वेरिएबल है ना, तो मिनिमम दो इक्वेशन चाहिए, दो इन इक्वेशन चाहिए टू सॉल्व द कंडीशंस। ज्यादा है तो ज्यादा को यूज करेंगे, बट मिनिमम दो तो चाहिए। कह रहे it take one hour of work on machine A. अच्छा दो मशीन्स हैं, एक नट, देखो अब नट है, बोल्ट है, इसके लिए ना टेबल बना लेते हैं, ठीक है। ये एक्स वेरिएबल दिया गया है, यहाँ पे वाई वेरिएबल दिया गया है। एक मशीन ए है, एक मशीन बी है। ए मशीन में नट बनाने में कितना टाइम लगता है? One hour of work on machine A and three hour on machine work B for producing packets of nuts. A पे लगता है एक घंटा, बी पे लगता है तीन घंटा, ठीक है। अब और क्या बोल रहा है, बी बोल्ट के लिए तीन घंटा लगता है मशीन ए पे और एक घंटा लगता है मशीन बी पे to produce a bolt. Clear है भाई? यस, सही है, ठीक है, क्लियर है भाई। और अब क्या बोला गया, देखो ये बोला गया कि हमारे पास में जो दोनों मशीन्स हैं वो एटमोस्ट ट्वेल्व आवर्स चल सकती है, मतलब मैक्सिमम ए मशीन जो चलेगी वो ट्वेल्व आवर चलेगी और बी मशीन जो चलेगी ट्वेल्व आवर चलेगी। सो यहाँ पे एक घंटा लगा हमें एक बोल्ट बनाने में, एक्स वन इंटू एक्स घंटा लगेगा हमें कितना बनाने में, एक्स बोल्ट बनाने में। वाई बोल्ट बनाने में कितना लगेगा, थ्री वाई घंटा लगेगा। तो इन दोनों का सम हमारा मैक्सिमम से मैक्सिमम ट्वेल्व होना चाहिए, तो that means it should be less than equal to twelve. Same एक नट लगाने में बी मशीन पे तीन घंटा लगता है, तो एक्स बनाने में थ्री एक्स लगेगा। एक बोल्ट बनाने में एक घंटा लगता है बी पे, तो वाई बनाने में वन वाई लगेगा, ठीक है। तो ये भी मैक्सिमम से मैक्सिमम ट्वेल्व होना चाहिए। तो हमारे पास में इन इक्वेशंस क्या आ गई हैं, x plus three y is less than equal to twelve and three x plus y is less than equal to twelve. अब हमें पता है कि बोल्ट और वो जो हैं हमेशा नट हमेशा पॉजिटिव होंगे, नेगेटिव नंबर ऑफ बोल्ट्स तो नहीं बना सकते, तो it should be greater than equal to zero. ये क्लियर है, क्योंकि बताया नहीं ना कि मिनिमम इतने बनाने ही बनाने, नहीं बताया, तो इतना होगा, ठीक है। सो हमें इसको क्या करना है, क्या करना है भाई, हमें मैक्सिमाइज करना है। प्रॉफिट लिखा है ना, मैक्सिमाइज करना है, तो इसको हमें मैक्सिमाइज करना है फॉर गिवन कंडीशंस ये। तो क्या करेंगे, ग्राफ बनाएंगे, X plus three y is less than equal to twelve के लिए x plus three y equal to twelve वाली लाइन बनाएंगे, ठीक है। तो x अगर मैं जीरो डालूँ तो y कितना आया मेरा, फोर आ गया, ठीक है। तो जीरो फोर कहीं मान लो यहाँ पर हो गया, y जीरो डाले तो x मेरा ट्वेल्व आ गया, तो मान लो कहीं यहाँ पर आ गया ये, ठीक है। यहाँ पर y अगर जीरो डालेंगे तो x मेरा फोर आ गया, तो मान लो कहीं यहाँ पर आ गया ये, ठीक है। और यहाँ पे ये वाला जीरो ट्वेल्व आएगा, ये आ गया, ठीक है। ये वाली लाइन हमारी बनेगी एक कौन सी ऊपर वाली, that is x plus three y equals to twelve वाली एक लाइन बनेगी ये वाली। ये वाली लाइन कौन सी बनेगी, three x plus y equals to twelve वाली। अब इसका शेडेड रीजन आप खुद से करेंगे, ठीक है। शेडेड रीजन मेरा ये वाला आएगा, तो यहाँ पे इसके वर्टेक्सेस कौन से आ रहे हैं, इसके वर्टेक्स कौन से आ रहे हैं बताओ, zero zero four zero zero four और ये वाला, ये वर्टेक्स क्या आएगा मेरा बाय सॉल्विंग दिस इक्वेशन। बहुत सिंपल है भाई, हमने सीख लिया अब तो, है ना। इसको सॉल्व करो, मैंने इसको तीन से मल्टीप्लाई करा तो हो गया three x plus nine y, पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कराएंगे is equal to thirty six, है ना। इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई करा रहा हूँ टू एलिमिनेट, ठीक है। तो एक इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन ये है, सब्ट्रैक्ट कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, थ्री एक्स से थ्री एक्स गया, नाइन वाई से वाई गया तो माइनस एट वाई, और यहाँ पे ये हो गया minus of twenty four, y की वैल्यू थ्री आ गई है, ठीक है। अब इसको पुट कर दिया मैंने, वाई की वैल्यू थ्री आएगी तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, twelve minus three nine, nine by three three आ गई, ठीक है। सो ये वाला पॉइंट ये तो आप खुद से कर सकते हो भाई, मैंने कर लिया, आप भी कर सकते हैं, बहुत सिंपल है, थ्री थ्री आ गया। अब हमें इसको क्या करना है, all on the points, that is zero four, और कौन सा है जीरो जीरो, और कौन सा है फोर जीरो है ना, हाँ फोर जीरो, और हमारा थ्री थ्री। इन पे चेक करना है मैक्सिमम कब आ रहा है ये, है ना। तो जीरो फोर पे कितनी आएगी, seventeen point five into zero plus में seven into four, this is equal to twenty eight, ठीक है। इस पे तो जीरो ही आएगी वैल्यू, यहाँ पे seventeen point five into four plus में जीरो कितना हो गया भाई ये, this is equal to thirty five into four that is seventy, thirty five into two that is equal to seventy, seventy बन रहा है ये, या मैं गलत बोल रहा हूँ, नहीं सेवेंटी बन रहा, सही है, ठीक है। यहाँ पे seventeen point five into three plus में सेवन इंटू थ्री, ये ज़्यादा ही लग रहा है मुझे, फिर भी चेक कर लेते हैं। तो seventeen point five into three कितना हो गया भाई, this is equal to five one और two and then this is two and five, fifty two point five plus में ट्वेंटी वन, हाँ ये कितना हो गया भाई, this is seventy three point five.
सो मैक्सिमम वैल्यू कब आ रही है? थ्री थ्री पे, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है भाई जेड की? मैक्सिमम जेड आ रहा है आखिरी वाले पे 73.5 आ रहा है at x equal to three y is equal to three. तो हमारा क्या आएगा? कह रहा है कि अगर मैं तीन तीन बोल्ट दोनों बनाता हूं तो मेरे को मैक्सिमम प्रॉफिट मिल जाएगा 73.5 रुपीस का पर डे का। समझ में आई बात? इस प्रकार से अपने को क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब सेम तरीके से आप मुझे ये पर्टिकुलर क्वेश्चन भी सॉल्व करके दिखाइए जल्दी से। कैसे सॉल्व करेंगे? कह रहा है a dealer in rural area wishes to purchase a number of sewing machines. अच्छा, he only, he has only rupees इतना, अच्छा पैसा सिर्फ इतना ही है to invest, and has space of at most इतना, अच्छा मैक्सिमम स्पेस जो है उसके पास इतना ही है, ठीक है, मैक्सिमम इतनी कर सकता है, ऑलमोस्ट नहीं आएगा और एटमोस्ट कर जाओ, ठीक है। An electronic sewing machine cost him rupees इतना and a manual operated sewing machine cost him इतना। अच्छा, he can sell an electronic sewing machine at profit of rupees 220 and a manual operated sewing machine at the profit of 180. Assuming that he can sell all the items that he can buy, how much should he invest his money in order to maximize his profit? Profit करना है maximize. Minimize cost भी दे सकता था इस कॉस्ट में, बट इसने क्या बोला, मैक्सिमाइज करना है प्रॉफिट। क्वेश्चन को बड़ा ध्यान से पढ़ना है, प्रॉफिट को ही करना है मैक्सिमाइज, मिनिमाइज कुछ नहीं करना, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना, तो उसी पे फोकस करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करने का है, ठीक है। यस, तो हमारा प्रॉफिट के रिलेटेड में बात करते हैं। प्रॉफिट कहाँ पे दिख रहा है? प्रॉफिट दिख रहा है 180 एक स्विंग मशीन पर है और दूसरा वाले पे 220 है। तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन है एक और एक हमारी मैनुअल स्विंग मशीन है। इलेक्ट्रॉनिक स्विंग मशीन पे एक पे प्रॉफिट आ रहा है 220 का और यहाँ पर आ रहा है 180 का। मान लो इसके पास एक्स ये है, वाई ये है, ठीक है। सो टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा बेचने पर, 220x इसका, 180y इसका। इसको मैक्सिमाइज कराना है। मान लो ये है हमारी जेड। कंडीशन क्या क्या दे रखी है हम देखो, कह रहे हैं कि भाई हमारी एक मशीन एक्स वाली कितने की आती है, एक्स वाली कौन सी, इलेक्ट्रॉनिक वाली 3600 की, तो 3600 की एक आती है, एक्स कितनी की आएंगी, 3600 एक्स की। और हमारी जो दूसरे वाली है मैनुअल मशीन है जो कि वाई ली है हमने, वो आती है 2400 की एक, तो वाई कितने की आएंगी, 2400 वाई की, ठीक है। कह रहे हैं कि इनका टोटल खर्चा, एक में 3600 का खर्चा है तो एक्स में 3600 इंटू एक्स हो गया, एक में वाई चौबीस सौ का खर्चा है तो वाई पे कितना खर्चा होगा, 2400 वाई। कह रहे हैं इसका मैक्सिमम खर्चा इसके पास इतना ही कर सकता है, तो एक इक्वेशन ये बन गई, ठीक है। मैक्सिमम कर सकता है, सॉरी मैक्सिमम ना, तो इससे कम भी हो सकता है, हो सकता है इतना ही हो, हो सकता है इससे कम भी हो, तो मतलब इसको क्रॉस नहीं करना चाहिए, तो ये मैक्सिमम है, तो मतलब लेस देन इक्वल टू होना चाहिए इसके। और दूसरा कह रहा है मैक्सिमम स्पेस 20 आइटम का है, मतलब एक्स प्लस वाई का वैल्यू लेस देन 20 होना चाहिए और x greater than equal to 0 होगा, y greater than equal to 0 होगा। इन दोनों को सॉल्व करके मुझे आंसर बताओ क्या आएगा फटाफट से कमेंट में, ठीक है। अब मैंने आपको बहुत सारे करा दिए हैं।
इसको अपने को क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। इसकी मैक्सिमम वैल्यू किस पे आती है, एक्स वाई पे, जल्दी से हमें कमेंट में बताइए। हमारे पास में दो लीनियर इनइक्वेशन बन रही है, इसको सॉल्व करिए। इन कांस्टेंट के अकॉर्डिंगली हमारा बाउंडेड रीजन बनाएंगे। बाउंडेड रीजन में जो हमारे कॉर्नर पॉइंट आएगा उसको चेक करेंगे कि कॉर्नर पॉइंट पे किस पे ये हमारी वैल्यू मैक्सिमम आ रही है, वो आपका आंसर हो जाएगा। जल्दी से हमें कमेंट में बताइए सॉल्व करके। हम इसके आगे बढ़ते हैं और अनबाउंडेड रीजन पे अगर आपका आता है, अभी तो बाउंडेड रीजन को लेकर चल रहे थे, अगर अनबाउंडेड रीजन पर आता है तो उसमें किस प्रकार से सॉल्व करेंगे उसको डील करेंगे। चलिए करते हैं स्टार्ट। तो अब अगर मान लो मैंने क्या बोला आपको, अनबाउंडेड के केस में कैसे करना है वो देखने वाले हैं, है ना। सो अनबाउंडेड रीजन कैसा होता है देखते हैं एक बार। कह रहा है कि अगर मैंने आपको लेट सपोज ऐसी लीनियर इनइक्वेशंस बीच में दी है, ठीक है, एक ये लाइन है, एक ये लाइन है, जहां पे आपका जो कॉमन रीजन आ रहा है वो ये आ रहा है, या मैं बोलूँ फिजिबल रीजन आ रहा है वो ये वाला आ रहा है। ओके, कौन सा वाला एरिया फॉलो कर रहा है, ये वाला एरिया फॉलो कर रहा है, ये यस, ये लाइन फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब हो सकता है कि यार इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर में मैक्सिमम और minimum value for your z function, that is your objective function हो या ना हो। अगर होगी तो भी कहां पे होगी बेटा, सिर्फ इस पॉइंट पे होगी। तो भी कहां होगी, सिर्फ इस पॉइंट पे होगी, याद रखेंगे इस बात को, ठीक है। तो भी कहां होगी, सिर्फ इस पॉइंट पे होगी। ओके चलो ठीक है। तो अब इस चीज को एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर होगी तो, अगर नहीं होगी तो क्या होगा, कह रहा नहीं होगी तो नहीं होगी। इसको बताता हूं कैसे चेक करना है कि है या नहीं है, वो भी एक तरीके से बताता हूं एक एग्जाम्पल के थ्रू से। मैंने आपको एक फंक्शन दिया z is equal to x plus two y, ठीक है, और यहां बोला x minus y एक है हमारे पास में कांस्टेंट ये, दूसरा है two y is less than equal to x plus two, x is greater than equal to zero है, y is greater than equal to zero है, ये हमारे कॉन्स्टेंट्स दे रखे हैं। हमें क्या करना है, इसको मैक्सिमाइज करना है, इसको मैक्सिमाइज करना है। तो क्या करेंगे, इन गिवन कांस्टेंट को ड्रॉ करेंगे, इन गिवन कांस्टेंट को ड्रॉ करेंगे, ठीक है, करें draw. X minus y is greater than equal to zero, तो मतलब एक बार अगर मैं देखता हूँ x minus y greater than zero का मतलब क्या है कि x is greater than equal to y, तो हमें पता है कि इसके लिए जो लाइन बनेगी that will be x equal to y, तो ये लाइन तो हमें पता है, बहुत बार बना ली, ये लाइन होती है, ठीक है ना, ये बचपन से बनाते हैं कि x equal to y ये लाइन होती है। अब x greater than equal to y के लिए आप क्या करो, चेक करने के लिए कि भाई ये एरिया क्या है, इसको चेक करने के लिए आप कोई पॉइंट पकड़ लो। मान लो ये पॉइंट पकड़ लिया मैंने टेन जीरो, है ना, ये पॉइंट है जीरो टेन, मान लो ऐसे कोई रैंडम पॉइंट पकड़ लिया मैंने, ठीक है। सो मैं ये वाला पॉइंट डाल के देखता हूँ कि क्या ये कंडीशन ट्रू आ रही है, एक्स टेन है वाई जीरो है, तो क्या ये बात ट्रू है? हाँ सर ट्रू है। X ten y zero true आ रहा है, तो मतलब हमारा जो ये x greater than equal to y है वो ये वाला रीजन हो जाएगा, सही है।
ठीक है। तो मतलब अपने को करना कुछ नहीं है, कह रहा है कि जोन सी भी तरफ होगा, या इस तरफ में शेड होगा या इस तरफ में शेड होगा, जिस तरफ में भी होगा उसका एक पॉइंट पिक करो, उनकी वैल्यू डालो, अगर वो ट्रू है तो हमारा क्या होगा, वो ट्रू होगा तो हमारा उस तरफ का रीजन हमारा शेडेड रीजन हो जाएगा। एक तो ये दे रखी है और दूसरी क्या दे रखी है, ये line two y, two y is less than equal to x plus two. तो यहाँ से लाइन क्या बनेगी, two y is equal to x plus two. एक बार x को जीरो डालेंगे तो y आ गया वन, है ना, तो x zero तो y one कहीं यहाँ पर आएगी लाइन। और एक बार हमने, अ, y को जीरो डाला तो x कितना आ गया मेरा, कितना आ गया, माइनस टू आ गया, तो बहुत छोटा आ गया भाई, है ना। X plus two is equal to zero के अंदर में तो क्या हो जाएगा, x की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी, तो ये, ये कहीं यहाँ पर आएगी माइनस टू जीरो, ठीक है। तो लाइन कैसे बनेगी, कुछ हमारी ऐसे बनेगी है, ये कहीं यहाँ आएगा पॉइंट, यहाँ पे माइनस टू जीरो, ठीक है। सो ये लाइन कुछ ऐसे आएगी, ओके, सही है, ऐसी लाइन आएगी। तो दिस विल बी आवर कौन सी, two y equals to x plus two की लाइन आ रही है, सही है। सो इसको आप ड्रॉ खुद से कर सकते हो, हमने बहुत सारे सिखा दिए हैं। शेडेड रीजन क्या होगा, कह रहे कि अब यहाँ पे भी वापस से क्या करते हैं हम, हम यहाँ पर इसके अंदर में y की वैल्यू भी जीरो और x की वैल्यू भी जीरो डाल के देखते हैं कि क्या ये ट्रू है या नहीं है। So zero is less than equal to two हो गया, हाँ ट्रू है। तो मतलब हमारा जो ये पॉइंट की वैल्यू डाली थी तो इसका मतलब क्या है कि इसकी तरफ में आएगी, इसकी तरफ में आएगी, तो हमारा ये वाली तरफ में आएगा एरिया, ये वाली तरफ में एरिया आएगा, ओके, ये वाली तरफ में एरिया आएगा, ठीक है, यस। और क्या दे रखा है, x greater than zero and y greater than zero, तो मतलब हमारा एरिया जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होना चाहिए, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होना चाहिए। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर में जो दोनों लाइंस पॉसिबल आ रही हैं वो कहाँ कहाँ पर है, जहाँ येलो भी है और ब्लू भी है, तो वो हमें दिख रहा है इस एरिया में, यस, इस एरिया में आ रहा है। इस एरिया के अंदर हमारी सारी की सारी लाइंस आ रही हैं। तो देखो इस एरिया के अंदर में येलो और ब्लू दोनों आ रही है ना, ब्लू वाली भी आ रही है और येलो वाली भी आ रही है। तो ये पिंक जो एरिया किया है this is our, this is our क्या जी, कॉमन रीजन। अब ये कॉमन रीजन क्या दिख रहा है, बाउंडेड है या अनबाउंडेड है? अनबाउंडेड है। बट क्या ये रीजन हमारा फिजिबल है? यस सर फिजिबल है। कैसे फिजिबल है? कह रहे किन्हीं भी दो पॉइंट को ज्वाइन करके देख लो, वहाँ सारे के सारा कॉमन रीजन में कवर हो रहा है। यस, तो ये हमारा कॉमन रीजन आया। अब ये पॉइंट जीरो जीरो है और ये वाला पॉइंट क्या है, जहाँ पे ये दोनों लाइनें मिल रही हैं। कौन सी दोनों लाइनें? X equals to y and हमारी दूसरी लाइन कौन सी है, two y is equal to x plus two मिल रही है। यस, सो अगर मैं x की वैल्यू y डाल दूं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two y is equal to y plus two हो जाएगा, y की वैल्यू टू आ जाएगी। सो यहाँ पे y की वैल्यू तो टू हो गई है, x की वैल्यू y के इक्वल आएगी, that means two two point है ये। यस, है ना, x और y इक्वल है ना, तो x equal to two, y equal to two, ये पॉइंट हो गया, सही है। तो हमारे पास में यहाँ पे जो इसके कॉर्नर पॉइंट आए, एक तो ये वाला आया और एक ये आया। कॉर्नर पॉइंट क्या है, जीरो जीरो आया और टू टू आया। इस पे z कितना आ रहा है चेक करो, इस पे z की वैल्यू क्या आ रही है चेक करो। Z क्या है मेरा, x प्लस टू है।
तो यहाँ पर जीरो डालेंगे और यहाँ पर भी जीरो डालेंगे तो यहाँ पे वैल्यू आ रही है जीरो, ठीक है। यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पर टू डालेंगे और यहाँ पे भी टू डालेंगे तो यहाँ पर कितनी वैल्यू आ रही है, सिक्स आ रही है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है जेड को। तो maximum according to our corner points तो वैल्यू जो आ रही है वो सिक्स आनी चाहिए। तो मतलब according to corner point, but unbounded region है तो मैं बता नहीं सकता कि कॉर्नर पॉइंट है या नहीं है, ये मतलब इस पे आएगी या नहीं आएगी, ठीक है, मैं बता नहीं सकता। कैसे बता पाऊंगा सर फिर? कह रहे उसके लिए आपको लग रहा है ना मैक्सिमम वैल्यू सिक्स आ रही है जेड की, तो उसको पुट कर दो। हमने क्या कहा कि हम चेक करना चाहते हैं कि मैक्सिमम वैल्यू जेड की क्या सिक्स आ रही है। उसके लिए क्या करना है कि जो हमारा ये जेड फंक्शन है ना, इसकी वैल्यू जो आपको लग रही है ना maximum value according to the corner point, उसको पुट कर दो। तो हमें क्या दिख रही है, सिक्स दिख रही है। कह रहे इस वाले को ना आप क्या करो, ड्रॉ कर दो। कहां पे ड्रॉ करना है, गिवन जो है हमारा, तो एक्स वाई, एक्स की वैल्यू जीरो डाली एक बार, वाई की वैल्यू थ्री आ गई, वाई की वैल्यू जीरो डाली तो एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई। तो यहाँ पे इन दो पॉइंट्स को प्लॉट करते हैं और उनको ज्वाइन कर देंगे तो लाइन बन जाएगी। एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू थ्री कहीं यहाँ पर हो गई, ठीक है। एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू थ्री कहीं यहाँ हो गया, एक्स की वैल्यू सिक्स, वाई की वैल्यू जीरो कहीं यहाँ हो गया, है ना, यहाँ कहीं हो गया सिक्स जीरो। तो इनको ज्वाइन करेंगे, ठीक है। अच्छा सॉरी, ये तो टू टू यहाँ पर है ना, तो ये गलत डाला हुआ है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू दिस हमारा इसको हटा देते हैं, गलत डाले हुए पॉइंट, ठीक है, क्योंकि दूरी गलत हो जाएगी अदरवाइज। देखो भाई, अगर मेरा टू टू ये है, टू टू मैंने ये बनाया है, तो थ्री कहीं इसके ऊपर होना चाहिए, तो ज़ीरो थ्री कहीं यहाँ आएगा, इस लाइन पर आएगा, है ना, और सिक्स ज़ीरो कहीं फिर यहाँ पर आएगा, ठीक है। वो पॉइंट गलत बनाए हुए थे, तो ये लाइन कुछ ऐसे आएगी। दूरी उसके अकॉर्डिंगली होगी ना भाई, अगर ये जीरो थ्री है तो सिक्स तो और भी दूर होना चाहिए था, ये ऐसे कुछ लाइन बनेगी बेटा, ठीक है, यस। अब अगर ये हमारा, ये हमारा, ये वाला लाइन अगर हमारा जस्ट फिजिबल रीजन को टू टू पे टच करके निकल रहा होता है ना, बिकॉज ये पॉइंट तो सेटिस्फाई करेगा इस पे, ये टू टू तो सेटिस्फाई करना ही है इस लाइन में, बिकॉज इसी पे मैक्सिमम वैल्यू आई है, तो मतलब हमने इसी की वैल्यू को लेते हुए उसको मैक्सिमम किया है, तो इसको तो टच करेगा। बट अगर मेरा ये वाला जो पॉइंट है जो फिजिबल रीजन में आ रहा है, अनबाउंडेड फिजिबल रीजन में आ रहा है, अगर ये पॉइंट के अलावा इस लाइन में कोई और पॉइंट इसको क्रॉस ना कर रहा होता तो मैं बोल देता ये मैक्सिमम है, अदरवाइज नहीं है। जैसे यहां पे ये पॉइंट देखो, ये लाइन के जो पॉइंट्स हैं, ये सारे पॉइंट भी हमारे फिजिबल रीजन में आ रहे हैं ना, ये सारे पॉइंट भी हमारे फिजिबल रीजन में आ रहे हैं, हाँ सर आ रहे हैं। तो इसका मतलब हो सकता है कि इससे भी ज्यादा वैल्यू कहीं और मिल रही हो, तो हम बोलेंगे कि no, we don't have any maximum value for this particular constant for our objective function, ठीक है। We don't have any maximum value of the objective function for given constant because according to the corner points we are getting maximum value at 2 2.
We are getting maximum value at 2 2 which is equal to 6. And if we draw a line, if we draw a line x plus 2y equals to this particular value, this particular line is crossing to the feasible region, crossing through the feasible region. It means that 2 2 is not the maximum value, more value can exist which is lying in the feasible region which is unbounded. ठीक है, तो हम बता नहीं सकते वो वैल्यू क्या है, तो कॉर्नर तो नहीं है, अंदर वाली कोई होगी, वो क्या है नहीं बता सकते। ठीक है भाई, इस प्रकार से आप इसका उत्तर दे देंगे। तो we don't have any maximum value according to corner point method for the given constant. ठीक है, यस, समझ में आया। तो मतलब अनबाउंडेड में हो सकता है कि हमारी मैक्सिमम वैल्यू निकले ही ना। इस क्वेश्चन को देखो, अब हो सकता है अनबाउंडेड में निकले भी सही, वो कैसे निकलेगा वो दिखा रहा हूँ इस क्वेश्चन में पता चलेगा। कह रहा है dietitian wishes to mix two types of food in such a way that the vitamin contents of the mixture contains at least 8 unit of vitamin A and 10 unit of vitamin C. Food 1 के अंदर में कंसिस्ट करता है 2 unit per KG of vitamin A and 1 unit of vitamin per KG of vitamin C. Food 1 के अंदर ये कंसिस्ट करता है और फूड 2 के अंदर में कंटेन करता है 1 unit KG of vitamin A and 2 unit of vitamin C. ठीक है, it cost rupees 50 per kg to purchase food 1 and rupees 70 per kg to purchase food 2. Determine the minimum cost of such a mixture. तो मतलब हम मिक्सचर बनाने वाले हैं फूड 1 और फूड 2 का, हमें मिनिमम करना है कॉस्ट को। तो कॉस्ट कहाँ कहाँ दे रखी है, फूड 1 की कॉस्ट दे रखी है कुछ और फूड 2 की, हमें इन दोनों को मिक्सचर बनाना है। ठीक है, फूड 1 और फूड 2। तो बेसिकली ये जितना लिया जाएगा वो एक्स हो जाएगा, ये जितना लिया जाएगा वो वाई होगा। बस ये डिटरमाइन करने के बाद इजी हो जाता है। ठीक है, मान लो अपन ने एक्स के जी इसका बाय किया है, तो एक्स के जी बाय करने के लिए हमें खर्चा कितना करना पड़ेगा, फिफ्टी एक्स, है ना। एक के जी का पचास रुपए है तो पचास एक्स के जी का पचास एक्स हो जाएगा। एक के जी का फूड टू सत्तर रुपए है तो एक्स के जी का कितना, वाई के जी का कितना हो जाएगा, सेवेंटी वाई। हमें इस खर्चे को मिनिमाइज करना है, मिनिमाइज दिस पर्टिकुलर फंक्शन। ठीक है, ये अब हमारा फंक्शन है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इसको मिनिमाइज करना है, that is z equals to this particular fifty x plus seventy five. अब दिया, दिया क्या क्या हुआ है हमारा, जो मिनिमम जो है at least eight, at least eight unit of vitamin A है और at least ten unit of vitamin C है। ठीक है, तो विटामिन ए है, विटामिन सी है, फूड 1 में और फूड 2 में, ठीक है, दोनों में है। एटलीस्ट होना चाहिए, मतलब इन दोनों की वैल्यू मिलाकर ए वन और टू में जो ए की वैल्यू मिनिमम से मिनिमम 8 आनी चाहिए और इसकी मिनिमम से मिनिमम वैल्यू 10 आनी चाहिए।
ए कितना होगा, कह रहा है कि इसका एक्स के जी लिया है आपने, इसका वाई लिया है, ठीक है। सो ए जो है फूड वन में एक के जी में आता है कितना भाई, टू यूनिट, टू यूनिट आता है। और जो सी विटामिन है वो आता है वन यूनिट, ठीक है, एक के जी में। एक्स में कितना हो जाएगा टू एक्स और सी, इसमें कितना हो जाएगा वन एक्स, है ना भाई। एक के जी में टू आएगा विटामिन ए और सी आएगा एक यूनिट। एक्स में कितना हो जाएगा टू इंटू एक्स और सी कितना हो जाएगा one into x. Same Y के अंदर में फूड टू में जो है विटामिन ए है वन यूनिट, तो one unit for one K G, Y K G के लिए वन इंटू वाई हो जाएगा, ठीक है। सेम सी जो है एक के जी में आता है दो यूनिट, तो वाई के जी में हो जाएगा टू वाई। तो इन दोनों का सम ग्रेटर देन एट होना चाहिए, इन दोनों का sum greater than equal to ten होना चाहिए। ये गिवन कांस्टेंट हो गए। तो कांस्टेंट्स क्या है हमारे, two x plus y should be greater than equal to eight and x plus two y is greater than equal to ten. X की value greater than equal to zero, Y की value greater than equal to zero, ये हमें गिवन है। ओके, सो इसको ड्रॉ करेंगे, इसको ड्रॉ करेंगे, क्लियर है, करो भाई। Y को जीरो डालो, x की वैल्यू फोर आ गई है ना। Y को जीरो डालें, x की वैल्यू फोर जीरो कहीं यहाँ आ गई यहाँ, और एक बार x को जीरो डालेंगे तो y की वैल्यू एट आ गई, ठीक है, y की वैल्यू एट आ गई तो कहीं यहाँ पर आ गया, ठीक है, क्लियर है। यहाँ से कुछ ये ग्राफ बना इसका, ये वाला, this is for two x plus y equals to eight, ठीक है। और सेकेंड लाइन में x को जीरो डालेंगे, y की वैल्यू फाइव आ गई, तो यहाँ पर कहीं आ गया, थोड़ा थोड़ा नीचे गया, ऊपर ऊपर जीरो फाइव आ गया। Y की वैल्यू जीरो डालेंगे, x की वैल्यू टेन आ गई है, तो कहीं यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड वाला हो गया, ओके, ठीक है। This is for x plus two y equals to ten, ठीक है। X और y दोनों ग्रेटर देन जीरो, तो मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गए, तो क्लियर है। अब क्या बोला हुआ है भाई हमें, हमें क्या बोला हुआ है, दोनों की वैल्यू एटलीस्ट एट होनी चाहिए, मतलब ये वाली वैल्यू भी ग्रेटर देन में होगी और ये वाली भी ग्रेटर देन, तो मतलब ये हमारा कॉमन रीजन आ गया, ठीक है। इतना आप ड्रॉ कर सकते हो यार, ये हमने बहुत सीखा हुआ है, इसकी बहुत प्रैक्टिस हो गई है। तो ये हमारा कॉमन रीजन हो गया। कॉमन रीजन अनबाउंडेड दिख रहा है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला वर्टेक्स एक आ रहा है जीरो एट, एक ये वर्टेक्स आ रहा है, इसको निकालेंगे, एक ये आ रहा है टेन जीरो। ये क्या होगा, जो हमारी ये दो लाइन आ रही हैं इसका क्रॉसिंग पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। सो क्या आएगा भाई हमारा क्रॉसिंग किसकी होएगी भाई, इन दोनों लाइंस की, two x plus y equals to eight and x plus two y is equal to ten. Solve करने के लिए मैंने ऊपर वाली लाइन को टू से मल्टीप्लाई करा दिया, तो हो गया four x plus two y is equal to sixteen. Cut करेंगे, सो एलिमिनेट करना तो आता है ना यार, खुद से कर सकते हैं, है ना, इतना तो कर ही सकते हैं। टू वाई से टू वाई गया, minus three x is less than equal to minus six आ गया, एक्स की वैल्यू टू आ गई। एक्स की वैल्यू टू पुट करेंगे किसी में भी, ऊपर वाले में कर दिया, तो टू टू फोर हो गया, वहाँ चला गया, वाई की वैल्यू फोर आ गई, वाई फोर हो गया, एक्स टू हो गया, इस पॉइंट पे टू फोर पॉइंट बन गया, ठीक है। चेक करके देख लो सही बन रहा है पॉइंट, दोनों में डाल के देखो, two two four, four plus four eight आ रहा है, हाँ two two four, so two plus में एट, हाँ टेन आ रहा है, सही आ रहा है। तो ये पॉइंट टू फोर हो गया। तो हमारा z कहाँ कहाँ चेक करना होगा भाई, z हमारा चेक करना होगा, कौन कौन से कॉर्नर पॉइंट आ रहे हैं, एक तो आ रहा है ये वाला जीरो एट, एक टू फोर और एक ten zero, zero eight two four और टेन जीरो, ठीक है ना। क्या है z, fifty x plus seventy y, clear है। जीरो एट तो fifty into zero plus seventy into eight that is equal to five sixty, पहली वैल्यू आ रही है five sixty. Second fifty into two plus में सेवेंटी इंटू फोर कितना हो गया, हंड्रेड प्लस में two eighty that is equal to three eighty आ रही है वैल्यू, सही है। अगला टेन जीरो, फिफ्टी इंटू में टेन प्लस में zero, this is equal to five hundred. हमें क्या करना है, मिनिमाइज करना है इसको, है ना, क्या करना है, मिनिमाइज करना है। सो मिनिमम वैल्यू कौन सी आ रही है भाई, मिनिमम वैल्यू आ रही है ये वाली, है ना, किस पे, किस पे आ रही है भाई मिनिमम वैल्यू, टू फोर पे। सो ये टू फोर पे, ठीक है, कितनी आ रही है, थ्री एट्टी आ रही है। तो अब क्या करेंगे हम, हम देखेंगे कि z equals to fifty x plus seventy five हमने मिनिमम निकाला है, हमको लग रहा है मिनिमम जो आएगा वो एक्स टू वाई फोर पे आएगा, that is equal to z की वैल्यू कितनी आ रही है, थ्री एट्टी आ रही है। अब हम क्या कहेंगे, हो सकता है ये मिनिमम वैल्यू हो, हो सकता है ये मिनिमम वैल्यू हो, कह रहे हैं अगर ये हो सकता है तो अपन मान के चलते हैं कि इसकी मिनिमम वैल्यू ये आ रही है। सो कह रहे हैं कि अगर ये मिनिमम वैल्यू हुई तो इससे जो लाइन बनेगी वो सिर्फ और सिर्फ हमारा जो टू फोर पॉइंट है इस पे कट करेगी, इसके अलावा कहीं कट नहीं करेगी, याद रखना ये बात, ठीक है। क्या बोलता है, कह रहा है कि अगर ये पर्टिकुलर वैल्यू 380 मिनिमम हुई z की तो ये सिर्फ टू फोर पे जो लाइन बन रही है ना ये वाली कट करेगी, इसके अलावा नहीं करेगी। अगर जस्ट यहां पर ही कट करके गई है तो ये मिनिमम वैल्यू है, अदरवाइज ये मिनिमम वैल्यू नहीं है। देखते हैं, ठीक है, अदरवाइज ये मिनिमम वैल्यू नहीं है। तो x निकाला, y निकाला, x की वैल्यू जीरो डालेंगे तो y कितना हो गया, थ्री एट्टी बाई सेवेंटी, है ना, that is thirty eight by seven. Yes, y की वैल्यू जीरो डालेंगे तो x की वैल्यू होगी three thirty eight by five, thirty eight by five कितना होता है लगभग, this is equal to seven point six, और ये कितना हो गया five point five point four something हो जाएगा, है ना, five point four two, five point four मान लेते हैं, ठीक है, फाइव पॉइंट फोर ये हो गया और सेवन पॉइंट, ठीक है, कितना ये हो गया फाइव पॉइंट फोर, लिख लो इसको फाइव पॉइंट फोर, ओके, और वो हो गया seven point six. So zero five point four और सेवन पॉइंट सिक्स जीरो को प्लॉट करते हैं यहाँ पे, जीरो फाइव पॉइंट फोर ज़ीरो फाइव पॉइंट फोर, तो लगभग यहाँ पर पॉइंट आएगा ज़ीरो फाइव पॉइंट फोर, और सेवन पॉइंट सिक्स ज़ीरो, तो लगभग यहाँ पॉइंट आएगा सेवन पॉइंट सिक्स ज़ीरो, ठीक है ना। इसको प्लॉट किया तो लाइन कैसे बन के आएगी, कुछ ऐसी लाइन आएगी, ठीक है ना। ये जो ब्लू लाइन दिख रही है, दिस लाइन इज कौन सी हमारी जो गिवन है, that is fifty x plus seventy y is equal to three eighty. क्या दिख रहा है, ये पर्टिकुलर लाइन सिर्फ इस पूरे अनबाउंडेड रीजन को सिर्फ इस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो ये सिर्फ और सिर्फ एक मिनिमम पॉइंट पे कट कर रही है। तो yes, this particular z function minimum value is 380 at x equals to 2, y equals to 4. Hence we get the minimum value of z, that is 380 at x equals to three, uh, 2 and y equals to 4. तो इस प्रकार से अपने को क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो जितने भी डिफरेंट टाइप के हमारे केसेस बन सकते थे मैंने आपको सारे के सारे सॉल्व करके दिखा दिए हैं, जितने भी पॉसिबिलिटीज थी। आई होप आपको समझ में आ गया है। अगर समझ में आ गया है तो अब हम जो है इस पर्टिकुलर चैप्टर का आखिरी पड़ाव पर आ गए हैं, आखिरी पार्ट को हम समझने वाले हैं। मस्त तरीके से अब इसको डील करेंगे। That is called as ISO profit and ISO cost method. बहुत सिंपल मेथड है, इसका यूज भी बहुत सिंपल है और ये लेसर यूज मेथड है, ठीक है। एग्जाम में हो सकता है इस पर क्वेश्चन आएगा, बट चांसेस कम है इसलिए बता रहा हूँ, बट आ सकता है, आने में तो किसी भी दे सकता है। ये मेथड क्या बोलता है, कह रहा है सब काम सेम करना है, सब काम सेम करना है, जस्ट अपने को ना यहाँ पे वैल्यूज नहीं निकालनी है। मतलब यहाँ तक जो भी काम किया ना सारा काम सेम करना है, ऐसे ही ग्राफ ड्रॉ करेंगे, सब कुछ करेंगे, बट कह रहा है कि वैल्यूज ना पुट करके मत निकालो। कह रहा है अच्छा नहीं लग रहा मुझे, कह रहा है ग्राफ वाला काम कर रहे हो ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा। कह रहा है आप ग्राफ वाला काम कर रहे हो, वैल्यू पुट ना करके निकालो। आप एक काम करो, इस जो कॉन्स्टेंट दे रखा होगा ना, जो सॉरी जो अपने को ऑब्जेक्टिव फंक्शन दे रखा होगा ना, इसको किसी भी वैल्यू के इक्वल पुट करके एक लाइन बना दो और उस लाइन को आगे पीछे करते रहो। कह रहा है अगर वो लाइन सिर्फ एक पॉइंट पे कट करके चली गई तो वो आपकी मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू दे जाएगी, वो लाइन आपको मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू दे जाएगी। अगर मैक्सिमम निकालना है तो हम आईएसओ प्रॉफिट वाली लाइन के हिसाब से करेंगे, अगर आपको मिनिमम निकालना है तो हम आईएसओ कॉस्ट वाले के हिसाब से करेंगे। मैं दोनों ही केसेस का एक एक एग्जाम्पल के थ्रू से आपको समझाता हूँ, ठीक है, जल्दी समझ में आएगा। ये पूरी कहानी हमने क्या बोला, जो हमारा ये फंक्शन आएगा ना z इक्वल्स टू मान लो a x plus b y, हम कह रहे हैं कि रैंडमली मान लेते हैं इसकी मिनिमम या मैक्सिमम जो भी निकाल रखा है। मिनिमम मतलब कि आईएसओ कॉस्ट मेथड, मैक्सिमम अगर बोला है तो आईएसओ प्रॉफिट मेथड, ये बोलता है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। आईएसओ प्रॉफिट मेथड क्या बोलता है, कह रहा है कि अगर इसकी मिनिमम वैल्यू ले लें, इसकी एक वैल्यू ले लेंगे मान लो के। अगर हमारे को मिनिमम वैल्यू निकालना है तो हम मानेंगे कि के जो है हमारी सेटिस्फाई कर रही है आईएसओ कॉस्ट को। अगर बोला है मैक्सिमम निकालनी तो वो हमारी आईएसओ प्रॉफिट को कर रही है। फिर हम क्या करेंगे, इस लाइन को ऊपर नीचे दाएं बाएं एडजस्ट करेंगे, जहां पे जिस पॉइंट पे ये क्रॉस करने वाला होगा फॉर मैक्सिमम एंड मिनिमम, वो हमारा सेटिस्फाई कर जाएगा एक्स वाई, उसमें हम एग्जैक्ट वैल्यू मान लेंगे। ठीक है, कैसे करते हैं मैं आपको सिखाता हूँ। ठीक है, अभी सिखाता हूँ, बहुत सिंपल मेथड है, एग्जाम्पल से जल्दी समझ में आएगा। कह रहा है manufacturer produces two models of bike, model X and model Y. ठीक है, model X takes a six man hours to make per unit. अच्छा, मॉडल वाई जो है दस मैन आवर लेती है per unit. There is a total of four fifty man hours available per week. अच्छा, handling and marketing cost are rupees two thousand and one thousand per unit for model X and Y respectively. Total fund जितना है वो है अस्सी हज़ार पर वीक। अच्छा, profit per unit for model X and Y are rupees one thousand X six hundred respectively. How many bikes of each model should be the manufacturer produce so as to yield a maximum profit? मैंने क्यों अंडरलाइन किया, समझ में आ गया होगा। मुझे दिख रहा था प्रॉफिट की बात कर रहा है, जनरली वो क्या करता है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने की बात करता है। तो सबसे पहले मेरे को मैक्सिमम प्रॉफिट के लिए क्या दे रखा है, मॉडल एक्स का प्राइस दे रखा है पर यूनिट का प्रॉफिट एक हज-, एक हज़ार रुपये, और मॉडल वाई पे जो दे रखा है पर यूनिट का प्रॉफिट छः सौ रुपये। ठीक है ना, मान लेते हैं इसकी एक्स यूनिट बिकी है, मान लेते हैं इसकी वाई यूनिट बिकी है, तो हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या बन जाएगा, कह रहा है कि इसकी अगर एक यूनिट पे हज़ार रुपये का प्रॉफिट है, एक्स यूनिट पे हज़ार इंटू एक्स का हो जाएगा। इसकी अगर एक यूनिट पे 600 का प्रॉफिट है तो वाई यूनिट पे 600 इंटू वाई हो गया। ये हो गया ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इसको मैक्सिमाइज करने के लिए बोल रहा है। ठीक है, एलपीपी बना लेंगे। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या कांस्टेंट बनाएंगे और उसके बाद में ये मेथड यूज करने के लिए बोला है सॉल्व करने के लिए। ठीक है, हमें कह रहा है कि बता दिया क्लियरली कि ISO profit ISO cost method use करके ही करना है सॉल्व, तो कर लेंगे, कोई बात नहीं, दिखाते हैं अभी। कांस्टेंट बनाया हम इस पे, दो वेरिएबल है तो मिनिमम दो कांस्टेंट चाहिए हमें। ठीक है, अपार्ट फ्रॉम ये हमें पता है कि इनकी वैल्यू जीरो होगी, इसके अलावा। ठीक है, सो ऊपर में क्या दे रखा है, एक्स को, जो एक्स मॉडल है उसको बनाने के लिए छह घंटे लगते हैं पर यूनिट को, और दस घंटे लगते हैं वाई यूनिट को, और हमारे पास में टोटल साढ़े छह सौ, साढ़े चार सौ घंटे अवेलेबल हैं। सो एक्स यूनिट अगर इसकी बनती है, वाई उसकी बनती है, तो मतलब छह इंटू एक्स घंटा इस पे खर्च हो जाएगा, दस इंटू वाई घंटा इस पे खर्च हो जाएगा। इसको मैक्सिमम से मैक्सिमम इन टोटल जो है हम साढ़े चार सौ से घंटे से ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते वीक में। कह रहे इतने ही घंटे अवेलेबल है, मतलब इन दोनों का सम मैक्सिमम से मैक्सिमम साढ़े चार सौ हो सकता है। तो एक तो पहली लाइन ये मिल गई। दूसरा Handling and marketing cost are इतना इतना, ठीक है, इतना इतना खर्चा होता है for model X and Y. अच्छा, तो मतलब एक्स को बनाने के बाद में उसका खर्चा हो जाएगा पर यूनिट का 2000 और वाई का खर्चा हो जाएगा 1000, ठीक है, ये पर यूनिट का है, तो एक्स यूनिट का कितना हो जाएगा 2000 एक्स, वाई यूनिट का कितना हो जाएगा 1000 वाई, ठीक है। कह रहा है इस खर्चे की बात कर रहा है ये कि ये खर्चा जो है हमारा ज़्यादा से ज़्यादा जितना फंड है उससे ज़्यादा नहीं जा सकता। कितना फंड है, कह रहा है 80,000, तो मतलब इन दोनों का सम लेस देन 80,000 होना चाहिए, इन दोनों का सम लेस देन 80,000 होना चाहिए, ठीक है। सो अगर मैं इसको 1000 से डिवाइड करा दूं, पूरी इक्वेशन को, पूरी इक्वेशन को 1000 से डिवाइड करा दूं तो इक्वेशन क्या बनी हमारे पास में, इक्वेशन बनी है two x plus y is less than eighty, सही है, two x plus y is less than eighty, सही है ना भाई, क्लियर है, यस। यहाँ से भी कुछ कट रहा है, हाँ सर। इसको अगर मैं यहाँ पे 2 से करा दूँ तो two twenty five is less than, ये बनती है एलपीपी, ठीक है। क्या है, three x plus five y is less than equal to two twenty five, ठीक है। एक ये इन इक्वेशन बनकर आई और एक बनकर आई है क्या भाई हमारी two x plus y is less than equal to eighty, ठीक है। 1 ये है, 2 ये है, बाकी दोनों ये है। इनको यूज़ करके सॉल्व करते हैं। एक पेज लेने अगला क्या क्या है, two x plus y is less than equal to eighty, और क्या थी भाई, और थी three x plus five five y is less than equal to less than equal to two twenty five, ठीक है। और x greater than equal to zero है, y greater than equal to zero है। यहाँ बनाएंगे ग्राफ, इसको प्लॉट करेंगे, x को 0 डालेंगे तो y की वैल्यू 80 आ गई, तो मान लें कहीं यहाँ पर आ गई, ठीक है। हो सकता है कि हाँ इससे ज़्यादा बड़ा तो नहीं होना चाहिए वैल्यू, देखते हैं क्या होता है, टाइम बताएगा। फिर y को 0 डाला तो x की वैल्यू 40 आ गई, तो इसका आधा कहीं यहाँ हो गया 40 0, ठीक है। तो लाइन को ड्रॉ किया, हम्म, थोड़ा सा इधर, ठीक है। ये हो गई हमारी two x plus y is equal to eighty वाली लाइन, ठीक है। यहाँ पे अब इसको तो सॉल्व करना पड़ेगा भाई, three x plus five y is equal to two twenty five, x को 0 डालेंगे, y कितना आएगा two twenty five by five that is equal to forty five आ जाएगा, हाँ सही है। और y को एक बार 0 डालेंगे तो x कितना आएगा two twenty five by three that is equal to seven और फाइव सेवेंटी फाइव, सही है। तो seventy five zero is like some somewhere here, seventy five zero, और zero forty five is like somewhere here, zero forty five, ठीक है। एग्जैक्ट तो ग्राफ पे बनता है बट मोटा मोटा तो यही बनेगा।
ये बन रही है एक और लाइन, ठीक है। This is three x plus five y is less than equal to two twenty, equal to two twenty five, है ना। लाइन क्या है, इक्वल टू टू ट्वेंटी फाइव। अब कॉमन रीजन क्या आएगा, दोनों में लेस देन का साइन आ रहा है और दोनों एक्स और वाई पॉजिटिव है, हमें पता है कॉमन रीजन ये आने वाला है, ये तो हम खुद से कर सकते हैं यार, अब सीख लिया इतना तो हमने, तो कॉमन रीजन ये वाला आएगा, ठीक है ना। अब ये हमारा पॉइंट हमें पता है जीरो जीरो होता है, ये जीरो फोर्टी फाइव दे रखा है, ये फोर्टी जीरो दे रखा है। ये कॉमन पॉइंट कहाँ होगा भाई, इन दोनों को जब हम कट कराएंगे, दैट इज इक्वल टू इन दोनों को हमें कट कराना पड़ेगा। Two x plus y is equal to eighty. कैसे करें कट, कह रहा है सर इसको फाइव से मल्टीप्लाई करा देते हैं, या इसको हाँ फाइव से मल्टीप्लाई कराते हैं, तो हो जाएगा पूरी इक्वेशन बनाएंगे five into two ten x plus में five into y five y plus में five into eighty is four hundred. एक इक्वेशन ये बनी और एक ऊपर दे रखी है अपने को ये वाली, सब्ट्रैक्ट किया कट गया, तो यहाँ से आ गया सेवन फाइव वन और यहाँ पे आ गया सेवन एक्स, एक्स की value one seventy five by seven, that is equal to कितना हो गया भाई ये, this is equal to twenty five. X twenty five है, पुट कर दो किसी में भी, इसमें पुट कर दूँ, इसमें पुट कर दिया तो two into twenty five plus y is equal to eighty, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, थर्टी आ गई। X twenty five y thirty, x twenty five y thirty, this is this point, ठीक है ना। एक्स ट्वेंटी फाइव है और वाई बेटा थर्टी आ रहा है ये पॉइंट, सही है, ये सही है। अब मेथड क्या बोलता है, ध्यान से सुनना, ये तो हमने पूरा ड्रॉ कर दिया, मेथड क्या बोलता है, हमने कांस्टेंट को ड्रॉ कर दिया, ये अब मेथड क्या बोल रहा है, ये तो हमारा काम हो गया, इसकी जरूरत नहीं है, इसको हटा दूं, ये तो बस सॉल्व करने के लिए था, इसकी जरूरत नहीं है। मेथड क्या बोलता है, कह रहा है जो अपन ने ये बनाया ना वन थाउजेंड एक्स प्लस में six hundred y, one thousand x plus में सिक्स हंड्रेड वाई, ये अपन ने जो जेड बनाया ना, इसको क्या करना है, मैक्सिमम करना है। तो कह रहा है कि अब मान लेते हैं इसकी मैक्सिमम वैल्यू ना, इसकी मैक्सिमम वैल्यू कुछ पंद्रह हजार आती है, मान लेते हैं, ठीक है। तो कह रहे हैं कि मान लेते हैं, ठीक है, let us let us assume max value of z is equal to one five triple zero. कह रहे अब क्या करने का है, इस लाइन को आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। सो मतलब ड्रॉ करने के लिए एक बार x को जीरो डालेंगे, एक बार y को जीरो डालेंगे, x जीरो तो y कितना हो गया पंद्रह हज़ार बाई छः सौ, तो जीरो से जीरो जाएगा, डेढ़ सौ बाई छः कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ बाई छः हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, है ना। एक बार y को जीरो डालते हैं, एक बार y को जीरो डालेंगे तो x कितना आएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, सही है ना। तो इसको प्लॉट कर दिया आपने पॉइंट को, जीरो ट्वेंटी फाइव, पिंक से कर दूँ, zero twenty five, x zero y twenty five, तो कहीं यहाँ पर आएगा जीरो ट्वेंटी फाइव।
और यहाँ पर आ गया एक्स फिफ्टीन और वाई ज़ीरो, एक्स फिफ्टीन और वाई ज़ीरो, कुछ ये पॉइंट आ गया। कह रहा है अब देखो क्या करने का है, यहाँ से ना एक लाइन बनाएंगे ऐसे। कह रहा है कि देखो अब क्या करने का है, आपका जो बाउंडेड रीजन में इस लाइन को ना धीरे धीरे इधर इधर खिसकाते रहेंगे। मैक्सिमम निकालना है तो राइट साइड में खिसकाते रहो, मैक्सिमम के लिए राइट साइड में, मिनिमम के लिए जो लेफ्ट मोस्ट वर्टेक्स होगा, ठीक है। हमें निकालना क्या है, मैक्सिमम निकालना है। हमें मैक्सिमम क्या निकालना है भाई, इसका मैक्सिमम, ठीक है। सो मैक्सिमम का मतलब क्या है कि हमें आईएसओ प्रॉफिट मेथड यूज करना है। अब इसके पास बस हमारा डिफरेंशिएट है कि आईएसओ प्रॉफिट के लिए क्या करना होता है, इधर मूव कराना है लाइन को, आईएसओ कॉस्ट के लिए क्या करना है, हमें इधर मूव कराना है, बस, ठीक है, इतना याद रखना है। लाइन बनाने के बाद मतलब अगर शेडेड रीजन के बीच में से निकल रही है, हमारा जो कॉमन रीजन के बीच में निकल रही है, तो लेफ्ट मोस्ट में हमारा पॉइंट क्या आ रहा है, वो हमारा आईएसओ कॉस्ट देता है। राइट मोस्ट पॉइंट क्या आ रहा है, हमारा आईएसओ प्रॉफिट देता है, दैट इज मैक्सिमम वैल्यू। हमें क्या चाहिए, मैक्सिमम। तो हम क्या करेंगे, इस लाइन को पैरेलली खींचते रहेंगे, मतलब यहां से आप स्केल बना के ना पैरेलल लाइन बना लो, ठीक है, यहां से स्केल बना के आप पैरेलल लाइन बना लो। तो ये लाइन है, मैंने इसके पैरेलल लाइन बना दी, ठीक है भाई, पैरेलल लाइन, कलर चेंज कर लें, ये कलर चेंज कर लिया, इस लाइन के एकदम पैरेलल लाइन बनेगी, ठीक है, मोटा मोटा एग्जैक्टली पैरेलल नहीं बनी है बट बन गई है, ठीक है। अब इस लाइन के जो पैरेलल बनी है इसकी मैं कॉपी मारता रहूंगा, ठीक है, इसकी कॉपी मारी मैंने, ये एक और यहाँ पे बन गई, ठीक है। कह रहा है ऐसे दूर करते रहो, मैंने एक और कॉपी लिया, एक और कॉपी लिया, तो ये यहाँ आ गई पॉइंट। कह रहा है मैंने एक और कॉपी लिया, ये देखो ये एंड मोस्ट पॉइंट कहाँ कट कर रहा है, यहाँ कट कर रहा है, कर रहा है ना। कह रहा है ऐसे ऐसे बेसिकली मैं दूर करता रहा हूँ पिंक वाली लाइन को, तो बेसिकली कहाँ कट कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ जो आखिरी वर्टेक्स है इसको कट कर रहा है, है ना। देखो इसको भी पहले कट कर देता है यहाँ पे, इसको भी पहले कट कर चुका है, इसको भी पहले, सबसे दूर वाली लाइन यहाँ कर रहा है, है ना, मतलब लास्ट जो लाइन कट कर रही है पिंक वाली ये कट कर रही है। तो कह रहा है कि आपको मैक्सिमम वैल्यू ना जो फर्देस्ट हमारा लाइन जो जा रही है वो कट कर रही है, इसके पैरेलल जो फर्देस्ट लाइन जा रही है जो आखिरी में हमारे वर्टेक्स को कट कर रही है ना, वही हमारा आईएसओ प्रॉफिट देने वाला है। तो आईएसओ प्रॉफिट सबसे फर्देस्ट पॉइंट कौन सा कट कर रहा है, 25, 35, 30 पे। कह रहा है कि यही होगा, आप दूसरे वाले कॉर्नर मेथड से चेक करके देख लो, ठीक है। और मुझे कमेंट में बताना क्या आपका भी सेम आ रहा है, चेक करना कॉर्नर पॉइंट मेथड से मैक्सिमम वैल्यू उसमें भी यही आ रही होगी, चेक करके देख लो। दैट इज 25,000 प्लस में 18,000, कितना हो गया, 0 0 0 3 और 8 और 5 3, 2 और 1, दो और एक तीन और चार, फोर थ्री जीरो जीरो, ठीक है। तो हमारी z की मैक्सिमम वैल्यू क्या आ रही है, मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ रही है, फोर्टी थ्री थाउजेंड। तो मैक्सिमम प्रॉफिट कितना कमा सकता है, फोर्टी थ्री थाउजेंड का कमाया जा सकता है फॉर द गिवन वैल्यूज। बात सही है? यस सर, ठीक है भाई, क्लियर है? यस सर। तो ये हमारा आंसर हो गया। इसी प्रकार से आप इस क्वेश्चन को करेंगे। अब यहाँ पे अपने को मिनिमम पूछा है तो हमें सबसे जो लेफ्ट मोस्ट वैल्यू होगी वो हो जाएगी। अब यहाँ सारा डेटा हमें पहले दे रखा है, मिनिमम रिक्वायरमेंट दे रखी है, मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, फूड वन हमारा एक्स मान लेंगे, एक्स यूनिट लिया गया है, ये हमारा वाई यूनिट लिया गया है। हमें मिनिमाइज क्या कराना है, कॉस्ट को। तो एक की कॉस्ट सिक्स है तो एक्स की कॉस्ट सिक्स एक्स हो जाएगी, टेन कॉस्ट इसकी है तो इसकी कॉस्ट कितनी हो जाएगी, टेन वाई हो जाएगी। इस कॉस्ट को मिनिमम कराना है, तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन है, इसको मिनिमम कराना है। हमारे पास में कांस्टेंट क्या बनेंगे, कह रहा है कि यहाँ पर ये कैल्शियम इसमें हो जाएगा टेन एक्स, प्रोटीन हो जाएगा फाइव एक्स और इसमें हो जाएगा टू एक्स, यहाँ हो जाएगा फोर वाई, यहाँ हो जाएगा फाइव वाई और यहाँ हो जाएगा सिक्स वाई। कह रहे मिनिमम डेली रिक्वायरमेंट है, मतलब ये इसकी वैल्यू इनसे ज़्यादा होनी चाहिए, इन दोनों का सम इससे ज़्यादा होना चाहिए, इन दोनों का सम इससे ज़्यादा होना चाहिए, इन दोनों का सम इससे ज़्यादा होना चाहिए। मिनिमम डेली मतलब कि इससे ज़्यादा होनी चाहिए, लेफ्ट वाली वैल्यू राइट वाली से ज़्यादा होनी चाहिए। सिंप्लीफाई करें तो यहाँ से क्या मिल गया, अगर मैं इन दोनों सबको टू से डिवाइड करा दूँ तो ये हो गया five x plus two y is greater than equal to ten, ठीक है। यहाँ से क्या हो गया, five x plus y is greater than equal to four, यहाँ से क्या हो गया हमारा आ गया x plus three y is greater than equal to six. Obvious सी बात है हमारा x की वैल्यू और y की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होगी, ठीक है। अब इसको ड्रॉ करेंगे, सारी लाइंस को करो भाई, करो। पहली five x plus two y is greater than ten, तो मतलब x को जीरो डालेंगे तो y आ गया फाइव, तो लगभग मान लेते हैं यहाँ आ गया जीरो फाइव, ठीक है। Y को पहली वाली में कर रहा हूँ, y को जीरो डालेंगे तो x की वैल्यू आ गई टू, तो टू जीरो कहीं आ गया, तो पहली लाइन ये बन गई, ठीक है ना, कुछ ऐसी बनेगी, थोड़ा सा करवा अच्छा नहीं आया। अगली जीरो फोर और फोर जीरो तो सिंपल है, ठीक है, फोर जीरो और जीरो फोर, ठीक है। अगली लाइन ये बन गई है, ये तो सिंपल है, थोड़ा सा मेरा ये भी नीचे हो गई, कोई बात नहीं, चलेगा। अगली क्या है, y की वैल्यू, इसमें y की वैल्यू जीरो डालेंगे तो x आ गया सिक्स, तो यहाँ पे कहीं आ गया सिक्स जीरो, और अगली यहाँ पे y के x की वैल्यू जीरो डाली तो y की वैल्यू आ गई टू जीरो, तो टू जीरो मतलब जीरो टू आ गया, ये हो गया पॉइंट जीरो टू आ गया, थोड़ा सा और थोड़ा सा और, हाँ ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया। अब सारी वैल्यू जो है ग्रेटर देन में आ रही है, तो मतलब हमारा अगर आप ड्रॉ करोगे तो शेडेड रीजन ये वाला आएगा, ग्रेटर है ना, मतलब सारी दूर दूर वाली आ रही है, तो मतलब जो हमारा अनबाउंडेड रीजन आएगा ये वाला। अब मजेदार चीज़ है देखो, ये हमारा अनबाउंडेड रीजन क्या आ गया, ये पिंक वाला कर दूँ, पिंक से करता है ना हमेशा, चलो ग्रीन करते हैं इस बार, ये आ गया अनबाउंडेड रीजन, ध्यान से करेंगे, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आएगा, ठीक है, ये एक पॉइंट आएगा, ये एक पॉइंट आएगा, ये एक पॉइंट आएगा, चार पॉइंट आ रहे हैं। एक पॉइंट आ रहा है जीरो फाइव, एक पॉइंट आ रहा है सिक्स जीरो, ठीक है, दो पॉइंट नहीं पता। ये वाला पॉइंट आएगा व्हाइट और येलो से कट करने वाला, व्हाइट और येलो कौन सी है, दिस वन, ठीक है, this is white and this is yellow, ठीक है, यस। व्हाइट कौन सी है, ये है five x plus two y equals to ten. Yellow कौन सी है, x plus y equals to four. ये कौन सी है, x plus three y is equal to six, ठीक है। सो करें भाई, करते हैं, चलो यही कर लूँ। तो पहले क्या करना है मुझे, five x plus two y equals to ten और x plus y equals to four कहाँ कट कर रही है, तो मैंने इसको दो से मल्टीप्लाई करा दिया, तो फोर की जगह एट हो गया, कट कर दिया, तो three x is equal to two आ गया। एक्स की वैल्यू थोड़ा सा गलत किया क्या मैंने, देखना एक बार, नहीं सर सही तो लग रहा है, सही है। एक्स की वैल्यू टू बाई थ्री आ गई, तो दिस पॉइंट इज, हाँ ठीक है, इतना ही होना चाहिए, two by three and y की वैल्यू कितनी आएगी, अगर मैं टू बाई थ्री डालूंगा यहाँ पे, वाई की वैल्यू आ जाएगी कितनी आएगी, ten minus ten by three by two, ठीक है। करना खुद से सॉल्व करना भाई इसको, that is twenty by six, that is ten by three, ten by three आ रही है, नहीं टेन बाई थ्री आएगी ना, हाँ टेन बाई थ्री आ रही है, सही है, सही है, क्लियर है, ठीक है, इतनी आनी चाहिए, twenty by three plus twenty, हाँ ठीक है, this is ten by three, ठीक है। तो ये वाला वर्टेक्स क्या हो गया हमारा, एक और आ गया two by three and ten by three, इसको सॉल्व करना है खुद से। अब एक और वर्टेक्स आ रहा है ये वाला, ये कितनी आ रही है वैल्यूज, करो भाई चेक। तो इसको, इसके लिए क्या चाहिए हमारा, ब्लू वाला और येलो वाला कट कर रहा है, कौन सा, ब्लू वाला और येलो वाला। ब्लू कौन सी है भाई हमारी, ये वाली लाइन है, यस, आखिरी वाली, x plus three y is equal to six, और येलो वाली कौन सी है, x plus y is equal to four. Subtract करेंगे तो two y is equal to two आ गया, तो वाई की वैल्यू वन आ गई है, एक्स की वैल्यू यहाँ से साफ साफ दिख रहा है थ्री आ गई है, ठीक है। ये पॉइंट कितना आ गया मेरा, थ्री वन आ गया, ठीक है ना, ये पॉइंट कितना आ गया, थ्री वन आ गया।
अब हमें क्या करना है, पॉइंट ड्रॉ हो गया, सारे पॉइंट ड्रॉ हो गए, इसको मैं रब कर दूं। मुझे क्या करना है, मुझे मिनिमम निकालना है। अब मिनिमम के लिए मेरे पास में पॉइंट क्या आ रहा है, एक ये वाला पॉइंट आ रहा है, एक ये पॉइंट आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है। इन चारों को जो सबसे पहले लेफ्ट मोस्ट में कट कर जाएगा वो आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। सो, उसके लिए मुझे z ये दे रखा है, z क्या दे रखा है, six x plus ten y. मान लो इसकी वैल्यू मैंने मानी है हमारी आ रही है हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी मानते थोड़ा ईजी रहेगा, ठीक है, हंड्रेड एंड ट्वेंटी। तो इसको प्लॉट करने के लिए मुझे x और y, एक बार x को जीरो रखेंगे तो y कितना आएगा, x को जीरो रखेंगे y आ गया मेरा ट्वेल्व। एक बार y को जीरो रखेंगे तो x कितना आ गया बेटा, x आ गया मेरा थर्टी नहीं ट्वेंटी, ठीक है। तो ये वैल्यूज आ रही है, इसको प्लॉट करते हैं, बहुत बड़ी बड़ी वैल्यूज आ गई, ठीक है चलेगा। तो ट्वेंटी जीरो कहीं यहाँ आएगा, यार ज़्यादा बड़ा हो गया वैसे वैल्यू, ठीक है, थोड़ा छोटा कर दें, है ना। ऐसा ना हो ना कि ग्राफ में बड़ी अजीब सी वैल्यू आए, हाँ यहाँ पे दो चार में वैल्यू आ रही है, वहाँ पे ज़्यादा बड़ी आ रही है, तो अपन थोड़ा छोटा कर देते हैं। तो ये थोड़ा सा अपने को दिमाग लगाना पड़ेगा, मैंने दिमाग लगा के इसको थर्टी कर दिया वैल्यू को, ठीक है, मैंने थर्टी कर दिया, ठीक है। चलो अब करते हैं, x को जीरो किया, y की वैल्यू तीन आ गई है, y को जीरो किया, x की वैल्यू पाँच आ गई, हाँ ये प्लॉटेबल है, ठीक है। X फाइव वाई जीरो, तो पिंक पेन ले लें, पिंक पेन, पिंक पेन लिया, x फाइव वाई जीरो, ये लाइन हो गई, ठीक है। यहाँ से जीरो थ्री पॉइंट आ रहा है, कहीं यहाँ पर आ गया जीरो थ्री, ठीक है। स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देते हैं पिंक लाइन से ही, ठीक है। यहाँ से हमारा ये पॉइंट निकलता हुआ, ठीक है ना, ये आ रही है लाइन, है ना, पिंक वाली दिख रही है आपको, यस सर। तो भाई ये तो साफ साफ ही दिख रहा है, ये मिनिमम इसी को क्रॉस कर रही है, हमने लाइन ही सही ड्रॉ कर दी है, है ना। ये क्या दिख रहा है इस पे, इसके इधर में कोई भी पॉइंट हो ही नहीं रहा ना भाई। अब ध्यान से देखो, हमारा, हमने अगर ध्यान से देखते हैं हमें क्या दिख रहा है, अगर हम ये पूरे ग्राफ को चेक करें, यहाँ पे सिर्फ सबसे जो यही एक पॉइंट है जो ये लाइन कट कर रही है, तो हमारा वैसे ही पता चल गया। अगर मैं इस लाइन के, इस लाइन को, इस लाइन के पैरेलल और लाइन ड्रॉ करता मैं, ठीक है, कौन सा रेड कलर ले लेते हैं, ठीक है, ये जो लाइन जा रही है ना, इस लाइन के इधर मैं कोई और ड्रॉ करता तो ये तो ग्राफ को कट ही नहीं कर रही, मेरा ग्राफ ये वाला है, ठीक है, थोड़ा सा ये मैसअप हो गया, कोई बात नहीं, चलेगा, ठीक है। तो इधर में तो दिखता है कि सिर्फ ये आखिरी लाइन है जो इसको कट जा रही है, बाकी सारी लाइन इधर को आ रही है। तो सबसे लेफ्ट वाली लाइन जो होगी वो कौन सी है, ये वाली लाइन है, दिस वन ओनली, ठीक है, ये कट कर रही है कहां पर, थ्री वन पर। तो सबसे मिनिमम वैल्यू जो z की पॉसिबल है वो है थ्री वन पर, वो कितनी है, z की मिनिमम वैल्यू किस पे पॉसिबल है, when x is equal to three and y is equal to one, कितनी हो जाएगी, सिक्स इंटू थ्री प्लस में टेन इंटू वन, है ना। ये जस्ट इसके पास से निकल रही है, चेक कर लो, ठीक है, तो कितनी आ रही है भाई, 28, जस्ट इसके पास से निकल रही है, बोला ना हल्का सा उधर बना था, जस्ट इसके पास से निकल रही है, तो मिनिमम वैल्यू z की 28 आएगी at x equals to three and y is equal to one. इस प्रकार से आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। मिनिमम के लिए एकदम जीरो जीरो के पास में ओरिजिन के पास जाना है, अदरवाइज दूसरी तरफ में जाना है, बस इसको याद रखना है। जितने भी पॉसिबल आंसर्स हो सकते थे मैंने आपको सारे बता दिए हैं। इसी प्रकार से प्रैक्टिस करते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep practicing, take care, bye bye, अलविदा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों।